हौसले जिनके चट्टान हुआ करते हैं, रास्ते उनके ही आसान हुआ करते हैं। ये नादान न घबरा इन परेशानियों से, ये तो पल भर के मेहमान हुआ करते हैं। मेरे प्यारे भाई, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 या फिर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें गाइस भारतीय संविधान यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वो गाइस आप अगर किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास है। इस वीडियो में हम 500 प्रश्नों का तड़का गाइस लगाने वाले हैं और मैं आपको बता दूं एक ही वीडियो में हम को कवर कर लेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखना, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा कि आपके एग्जाम में आए भारतीय संविधान से संबंधित क्वेश्चन और आप उसको ना कर पाएँ। मेरे प्यारे भाई, आइए आज की इस बेहतरीन वीडियो की शुरुआत करते हैं। और आप सब जानते हैं कि संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती भी आज ही है, यानी कि 14 अप्रैल को। इसी के कारण गाइस आज मैंने ये दिन भी रखा कि आज के इस दिन पर हमें भारतीय संविधान से संबंधित जितने भी गाइस हमारी इंपॉर्टेंट जानकारी है, मुझे उसके बारे में जानकारी लेनी चाहिए। नींद अपनी खोकर जगाया हमको, आंसू अपने गिराकर हंसाया हमको, कभी मत भूलना उस महान इंसान को, जमाना कहता है भीमराव अंबेडकर साहिब जिनको। मेरे प्यारे भाई, अंबेडकर साहब जी की आज जयंती है, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हमें उम्मीद है गाइस आज की इस बेहतरीन वीडियो में आप हमारे साथ रहेंगे। और मैं आप सबसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि आज की इस बेहतरीन क्लास में आप हमारा सहयोग जरूर कीजिएगा। तो अब आइए गाइस बिना किसी देरी के बढ़ते हैं क्लास की तरफ, और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप आंसर देने की कोशिश कीजिएगा ताकि हम बहुत ही कम समय में सारे क्वेश्चंस को कवर कर सकें। आप समझते होंगे 500 प्रश्न बहुत हो गई और सारे के सारे क्वेश्चंस में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आया हूँ, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर देखो, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मेरे प्यारे भाई, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? देखो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। मेरे प्यारे मित्र याद रखो यहाँ पर कहा क्या गया आपसे, संविधान सभा की प्रथम बैठक। इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि 9 दिसंबर 1946, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई कब हुई? 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन हॉल में हुई थी, जिसे अब संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये आप याद रखना। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो मेरे प्यारे भाई, आपसे क्या कहा गया कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए।
देखो, प्रारूप समिति के अध्यक्ष आपसे बात की गई है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा भीमराव अंबेडकर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अब यहाँ पर आपसे अस्थायी पूछा गया, इसके पहले आपसे पूछा गया था अस्थायी, ठीक है। तो अस्थायी और अस्थायी में आप अंतर समझने की कोशिश करना। मेरे प्यारे भाई, अगर आपसे पूछा जाता है अस्थायी अध्यक्ष कौन थे तो याद रखना इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी, जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान सभा ने अंतिम रूप से संविधान को कब पारित कर दिया? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संविधान सभा ने अंतिम रूप से संविधान को कब पारित कर दिया? तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का कि 26 जनवरी 1950 से जिस दिन से भारतीय गणतंत्र गाइस आप कहते हो कि मनाया जाता है, वही आपका सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बता देंगे, भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950 से। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं 26 जनवरी 1950 से, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत कब गणतंत्र बना? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए गाइस, थोड़ा घुमाया गया क्वेश्चन है, बस आप समझते होंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत जो है ये 26 जनवरी 1950 से गणतंत्र बना। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी गई है? भारतीय संविधान के किस भाग को उसके आत्मा की संज्ञा दी गई है, या क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप आंसर देने की कोशिश कीजिए मेरे प्यारे भाई। करेक्ट आंसर हो जाएगा संविधान के प्रस्तावना भाग को। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। संविधान में जो गाइस प्रस्तावना भाग है उसे संविधान की आत्मा कहा जाता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया? याद रखना मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 1950 से। कब स्वीकार किया? 24 जनवरी 1950 से। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या कितनी है?
सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं। तो देखो यहाँ पर कहा किया गया आपसे भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या। मेरे प्यारे भाई आप जानते होंगे कि पहले मूल अधिकार कितने थे? सात थे, लेकिन उनमें से जो संपत्ति का अधिकार था गाइस उसे संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया था, जिसके कारण अब मूल अधिकारों की संख्या कितनी रह गई है, यानी मौलिक अधिकार की संख्या कितनी रह गई, तो वो रह गई है छः। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। अगला है कि संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया। अभी मैंने आप सबको बताया गाइस, अभी मैंने आपको बताया है कि पहले जो मौलिक अधिकारों की संख्या थी वह कितनी थी, सात थी, लेकिन उनमें से जो संपत्ति का अधिकार है वह भारतीय संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, चौवालीसवें। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि मूल अधिकारों का रक्षक किसे कहा जाता है। इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बता देंगे, मूल अधिकारों का रक्षक किसे कहा जाता है। देखो मूल अधिकारों का रक्षक जो है किसे कहा जाता है, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय ये दोनों को कहा जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A and B दोनों करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि निम्न में से किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया है। इसका आंसर आप सब बता दीजिए। निम्न में से किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष के बच्चों तक की शिक्षा के लिए जो शिक्षा का अधिकार है इसे मूल अधिकार माना गया है। सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21 ए के अंतर्गत। करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है। इसका आंसर आप सब बता देंगे। देखो मैं आपको बता दूं कि आज गाइस मैं आपका संविधान से संबंधित मैराथन क्लास ले रहा हूं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कल यानी कि गाइस 15 अप्रैल से आपकी टॉपिक वाइज क्लास चलेगी। जैसे कि गाइस आपका पहले जो गाइस UP POLICE के सिलेबस में दिया है हिस्ट्री, तो हिस्ट्री गाइस हम सबसे पहले कवर करेंगे एक एक टॉपिक को, ठीक है। और उसमें गाइस हम पहले टॉपिक को क्लियर करेंगे, उसके बाद उससे संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे, ठीक है। तो देखो लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है, इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान का अनुच्छेद 40 राज्य को निर्देश देता है कि वह क्या-क्या करे। अब यहाँ पर आपको बताना है करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन को देखने के बाद इसका आंसर आप दीजिए। संविधान का अनुच्छेद 40 जो है ये राज्य को निर्देश देता है कि मेरे प्यारे भाई कि वह ग्राम पंचायतों का संगठन करे। सही आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान के मूल कर्तव्यों को शामिल करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई है। इसका आंसर आप सब बता देंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई है।
करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा रूस से। सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान की मूल कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी है? संविधान में मूल कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी है? मेरे प्यारे भाई आप यहाँ पर देखो मूल कर्तव्यों की कुल संख्या आपसे पूछी गई है। तो यहाँ पर देखो आपसे कहा क्या गया है, संविधान में मूल कर्तव्यों की कुल संख्या। देखो मेरे प्यारे भाई अगर आपसे ये कहा जाए मूल कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी, तो देखो इसका सही आंसर होगा दस। लेकिन आप ये याद रखना मेरे प्यारे मित्र कि अगर मूल रूप से अगर आपसे कहा जाएगा तो याद रखना मूल रूप से संख्या तो दस है, लेकिन जब 2002 में गाइस 2002 में छियासवें संशोधन के द्वारा इसको बढ़ा दिया गया, वो ग्यारह कर दिया गया, ठीक है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका ऑप्शन ए दस थी, लेकिन बढ़ा करके इसे ग्यारह किया गया, ठीक है। यहाँ पर बढ़ाने की बात नहीं की गई तो आप ऑप्शन ए ही बताएंगे मेरे प्यारे भाई। अगला आपके सामने कि संविधान के संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया? इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित होती है? फटाफट आंसर दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, भारतीय संघ की शक्ति जो है ये किसमें निहित होती है आपसे पूछा गया है। याद रखना राष्ट्रपति में। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन को ध्यान से देख करके आंसर देना है। देखो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में मेरे प्यारे भाई आपसे कहा गया है, याद रखना इसका जो सही आंसर होगा वह होगा संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य तथा राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जो हैं ये राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होते हैं। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे मित्र यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि जो है यह कितनी होती है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी, पाँच वर्ष होती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आनुपातिक प्रतिनिधित्व विधि, एकल संक्रमणीय विधि या अप्रत्यक्ष मतदान, ये तीनों गाइस अपनाई जाती है। सही आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। अगला आपके सामने निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति हैं। इसका आंसर आप सब बताएंगे, निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति इनमें कौन से हो जाएंगे? फटाफट आंसर दे दीजिए।
याद रखना मेरे प्यारे भाई, नीलम संजीव रेड्डी, यहाँ पर संजीव ठीक है, नीलम संजीव रेड्डी जो है ये गाइस निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति हैं। सही आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। अगला है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है, आपसे ये पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा संसद के किसी भी सदन द्वारा। सही आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी, चाहे लोकसभा का जाए चाहे राज्यसभा का जाए, किसी भी सदन द्वारा गाइस राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप लगाया जा सकता है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? गाइस आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि भारतीय, भारत की तीनों सेनाओं का या फिर कहा जाए भारत की सेनाओं का बात एक ही है, ठीक है। भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो वो होते हैं राष्ट्रपति। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है किसमें निहित होती है? भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है किसमें निहित होती है, आपसे ये पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि राष्ट्रपति में, बिल्कुल परफेक्ट हो गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन शामिल होते हैं? मेरे प्यारे भाई उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन शामिल होते हैं, आपसे ये पूछा गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी, चाहे राज्यसभा के सदस्य चाहे लोकसभा के सदस्य, दोनों गाइस इसमें शामिल होते हैं उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला आपके सामने है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने राज्य राष्ट्रपति जो है ये राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? प्यारे भाई राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? सही आंसर हो जाएगा बारह। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि भारतीय सदन के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा राज्यसभा कहा जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है कि यदि प्रधानमंत्री या कोई अन्य मंत्री सदन का सदस्य नहीं है तो उसे उसे पद पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंदर संसद का सदस्य बनना आवश्यक है? थोड़ा सा क्वेश्चन समझो, कहा क्या गया आपसे कि यदि प्रधानमंत्री या कोई अन्य मंत्री सदन का सदस्य नहीं है तो उसे पद पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंतर सदस्य संसद का सदस्य बनना आवश्यक है? सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि छह माह के अंदर, बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं?
सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी, लोकसभा के प्रति। जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि लोकसभा के प्रति बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका वो हो जाएगा पाँच सौ बावन। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि अधिकतम ढाई सौ होनी चाहिए, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो जो भी मित्र यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का बता रहे हैं कि लोकसभा अध्यक्ष बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा महान्यायवादी, सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन कौन चलाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रशासक, बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। मेरे प्यारे भाई, अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ तो जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं वो एक बार क्लास को दिल से लाइक कर देंगे। और मैंने आप सबसे पहले ही रिक्वेस्ट कर दिया था गाइस, टेलीग्राम पर ही मैंने आप सबसे ये पहले ही हाथ जोड़कर निवेदन कर लिया था कि आज की इस मैराथन क्लास में कम से कम हमारे जो प्यारे बच्चे हैं उनके लाइव की संख्या जो होनी चाहिए ये हंड्रेड प्लस होनी चाहिए। लेकिन मेरे प्यारे भाई, आपने हमें लगता है कि क्लास को शेयर नहीं किया है, तो जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को शेयर नहीं किए हैं वह कृपया अपने मित्र तक इस क्लास को दिल की गहराई से एक बार शेयर कर दें। हमें लगता है कि आज हमारा गला बैठ जाएगा। 500 प्रश्न है मेरे प्यारे भाई, अभी हम अड़तीस पर पहुंचे हैं, अभी बहुत क्वेश्चन बाकी हैं। तो गाइस आप हमारे इस मेहनत को और भी गाइस उत्साहित करने के लिए कृपया क्लास में लाइव की संख्या 100 प्लस करवा दीजिए। मैं आपसे केवल यही निवेदन करता हूँ। सो प्लीज़ सभी प्यारे भाई बहन क्लास को शेयर कर दें, एक बार सभी प्यारे मित्र क्लास को शेयर कर दें, उसके बाद क्लास को देखें और क्लास अच्छी लग रही है तो दिल से लाइक कर दें। भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे कौन? यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया। सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है क्वेश्चन कि स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे?
मेरे प्यारे भाई, कहा क्या गया आपसे? स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, या फिर गाइस आपको ये सी राजगोपालाचारी भी ऑप्शन में मिल सकता है। तो ठीक है, आप इसको लेकर के भ्रमित बिल्कुल भी ना होइएगा, सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने कि स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री आपसे पूछा गया, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आपका option number A. Next question आपके सामने है मेरे प्यारे भाई कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा तथा राज्यसभा में मनोनीत किए जाने वाले सदस्यों की संख्या क्रमशः है। कहने का मतलब अब यहाँ पर समझो आप, राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में कुल कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, वहीं राज्यसभा में कुल कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। याद रखना मेरे प्यारे भाई, लोकसभा में जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो कितने? दो, और राज्यसभा में कितने? बारह। तो सही आंसर क्या होगा? दो व बारह। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि लोकसभा एवं राज्यसभा के दोनों अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होना चाहिए? सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि लोकसभा एवं राज्यसभा के दोनों अधिवेशनों के बीच अधिकतम अगर समय अंतर की बात की जाए तो मेरे प्यारे भाई याद रखना इसका सही आंसर हो जाएगा अधिकतम छः माह का अंतर होना चाहिए। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि राज्यपाल, राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख जो है कौन होता है? देखो कहा क्या गया आपसे, राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख। मेरे प्यारे भाई इसका सही आंसर हो जाएगा राज्य की कार्यपालिका प्रमुख कौन होता है? वह होता है राज्यपाल यानी गवर्नर होते हैं। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि संविधान के अनुसार विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होनी चाहिए? सही आंसर हो जाएगा विधानसभा के अधिकतम सदस्यों की संख्या 500 होनी चाहिए। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्यों में विधान परिषद विद्यमान है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर सात, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि राज्य का मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का कि राज्य का मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, तो वो होता है मेरे प्यारे भाई विधानसभा के प्रति। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए, विधानसभा के प्रति। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए विधानसभा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि विधानसभा के वर्ष में कम से कम कितने अधिवेशन होने अनिवार्य हैं?
सही आंसर हो जाएगा कम से कम पाँच अधिवेशन होने चाहिए। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? वो हो जाएगा अपने उत्तर प्रदेश में। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश में है। जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? देखो अब गाइस ये जो धारा है यानी कि गाइस कहा जाए अनुच्छेद है, ये हटा दी गई, आप सब समझते हैं। ये हालांकि गाइस मैंने बुक से लिया है तो इसमें ये टाइपिंग मिस्टेक कर दी गई है। यहाँ पर होगा अनुच्छेद 370, सभी जानते हैं इसका आंसर। अगला है कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो है ये किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही होगा। जो मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। भारत का उच्च अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत का उच्चतम न्यायालय कहाँ अवस्थित है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या है। देखो गाइस ये पहले इकतीस थी लेकिन अब बढ़ा करके इसे चौंतीस कर दिया गया। ठीक है, अगर मुख्य न्यायाधीश को छोड़ दिया जाए तो तैंतीस। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। हालांकि ये गाइस इकतीस नहीं, अब यहाँ पर होना चाहिए तैंतीस या फिर कहा जाए चौंतीस। अगला है कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो है कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो है कौन करता है? वो करते हैं गाइस राष्ट्रपति। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल जो है कितना होता है? सही आंसर हो जाएगा उनकी पैंसठ वर्ष की आयु पूरी होने तक। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे हीरालाल जे कानिया, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालय की कुल संख्या है। देखो यहाँ पर गाइस मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालय की कुल संख्या कितनी है, तो ये हो गई है पच्चीस। ठीक है, यहाँ पर मैंने इसे कट भी कर दिया इसीलिए मैंने यहाँ पर इसे पच्चीस लिख दिया है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। अगला है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो है कौन करता है? वो हो जाएगा गाइस यहाँ पर राष्ट्रपति करते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के कार्यकाल की जो सीमा है कितनी होती है?
तो यहाँ पर हो जाएगा उनकी उम्र के बासठ वर्ष पूरे होने तक। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि निम्न में से किस उच्च न्यायालय की अधिकारिता सबसे अधिक क्षेत्रों पर है? करेक्ट आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि गुवाहाटी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि किस उच्च न्यायालय में सबसे अधिक संख्या में न्यायाधीश कार्यरत हैं? इसका आंसर आपसे प्यारे भाई बहन बताएंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, किस उच्च न्यायालय में सबसे अधिक संख्या में न्यायाधीश कार्यरत हैं? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इलाहाबाद उच्च न्यायालय में। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार प्राप्त है? वो हो जाएगा संविधान के अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना उच्च न्यायालय है? तो बिल्कुल मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपसे कहा किया गया किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना उच्च न्यायालय है। देखो यहाँ पर लक्षद्वीप का तो है नहीं, दमन दीव का भी नहीं है, पुदुचेरी का भी नहीं है, इनमें से किसी का भी नहीं। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि राष्ट्रपति जो है ये राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा निम्न में से किन परिस्थितियों में कर सकता है? सही आंसर हो जाएगा चाहे युद्ध की परिस्थिति आ जाए, बाह्य आक्रमण की परिस्थिति आ जाए या फिर सशस्त्र विद्रोह की परिस्थिति आ जाए, इन सभी परिस्थितियों में ये राष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत में अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है? सही आंसर हो जाएगा अब तक तीन बार। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। अगला है कि भारत में राष्ट्रपति जो है ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी होती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अधिकतम अवधि कितनी होती है? तीन वर्ष। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर देश में वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? देखो वित्तीय आपातकाल की घोषणा अब आपसे कहा गया, थोड़ा समझने की कोशिश करना। करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 360 के अंतर्गत। करेक्ट आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि संसद द्वारा अनुमोदन के बाद किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय तक के लिए लागू किया जा सकता है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा कुल छः महीने के लिए। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की स्थिति में कितने दिनों के अंदर उनकी संसद से स्वीकृति आवश्यक है? सही आंसर हो जाएगा दो माह या फिर कहा जाए साठ दिन, बिल्कुल परफेक्ट होगा। सही आंसर हो जाएगा मित्र यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी साठ दिन। जो भी मित्र ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि दल बदल से संबंधित कानून का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? देखो दल बदल से संबंधित कानून का उल्लेख जो है ये किस अनुसूची में आपसे कहा गया, सॉरी अनुसूची में कहा गया। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई दसवीं अनुसूची में। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान द्वारा कितनी, कितनी भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बाईस भाषाओं को। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है किससे संबंधित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा पंचायती राज्य से। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 280 में। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर है। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि निम्न में से नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं या फिर कहा जाए प्रधानमंत्री हैं वो गाइस नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारत में प्रथम योजना आयोग का गठन जो है कब किया गया था? सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि 15 मार्च 1950 को, बिल्कुल सही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि बलवंत राय मेहता समिति का गठन जो है ये किया गया था। बलवंत राय मेहता समिति का गठन जो है मेरे प्यारे भाई ये पंचायती राज्य व्यवस्था से किया गया था। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए पंचायती राज्य व्यवस्था। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि भारत में सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज्य व्यवस्था को शुभारंभ किया गया। ये कहाँ से शुरू हुआ? देखो मैं गाइस जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मैं क्वेश्चंस को कंप्लीट करवा रहा हूँ, क्योंकि क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा है और मैं चाहता हूँ कि बहुत ही कम समय में आपके सारे क्वेश्चन कवर कर लिए जाएँ। इसीलिए मैं फटाफट गाइस आपके हर एक क्वेश्चन का आंसर बताते हुए आगे बढ़ रहा हूँ। आप भी कोशिश कीजिए जल्दी जल्दी आंसर देने की।
भारत में सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ कहाँ से किया गया? सही आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि नागौर राजस्थान से, बिल्कुल सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि स्वतंत्र भारत में प्रथम निर्वाचन आयुक्त कौन थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वह हो जाएगा सुकुमार सेन। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है आपके सामने, पहले वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, इसके अध्यक्ष कौन थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केसी नियोगी। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि पंचायतों के चुनाव हेतु निर्णय लेने का अधिकार किसे प्राप्त है? सही आंसर हो जाएगा, देखो चुनाव हेतु कहा गया तो आप सब समझते हो मेरे प्यारे भाई, निर्वाचन आयोग ही लेगा, यानी चुनाव आयोग ही तो लेगा। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी, जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि सरकारिया आयोग का संबंध जो है किससे है? क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है देख सकते हो यहाँ पर। देखो सरकारिया आयोग का संबंध किससे है आपसे ये कहा गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केंद्र राज्य के संबंधों से। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संसद द्वारा देश में सूचना पाने का अधिकार संबंधी विधेयक जो है कब पारित किया गया? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जून 2005 में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जून 2005। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने देखो यहाँ पर गाइस मैं आपको बता दूं, ये हमारा जो गाइस बुक्स में क्वेश्चंस थे वो गाइस यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं और ये आपको नीचे इसका आंसर भी देखने को मिल रहा होगा। और मैं आप सबको बता दूं कि इसकी पीडीएफ जो है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। आप यहाँ पर देख लो इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पर मिल जाएगी, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल क्या है, exam guruji by arvind sir. आप टेलीग्राम पर जाइए, exam guruji by arvind sir search कीजिए, आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। और मैंने आप सबसे पहले भी रिक्वेस्ट किया और अब भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप हमारे इस टारगेट को पूरा कर दीजिए। कम से कम इस क्लास में लाइव की संख्या 100 प्लस करवा दीजिए गाइस। मैं आपके लिए पूरी जी जान लगा रहा हूँ, आपके भी फर्ज बनते हैं, आपकी गाइस इसमें कर्तव्य है कि कम से कम आप क्लास को शेयर करके अपने मित्र तक यह क्लास पहुंचा दो, उनको भी इसकी जानकारी मिल जाए कि कितनी बेहतरीन क्लासेस हो रही हैं एक वर्दी को पाने के लिए, एक सपने को पूरा करने के लिए। सो प्लीज़ सभी प्यारे भाई बहन क्लास को शेयर कर दो। मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप देखो, कभी भी हिम्मत मत हारना मेरे दोस्त, कभी भी हिम्मत मत हारना, क्योंकि जो तुम्हारी माँ है वो तुम्हारे जीत का इंतज़ार कर रही है। कहने का मतलब है कि आपके माँ बाप जो है गाइस वो आपके वर्दी का इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारा भी बेटा एक दिन वर्दीधारी हो जाएगा और वो भी किसी के सामने कहेंगे कि हाँ हमारा बेटा भी पुलिस में है, हमारा बेटा भी सिपाही है, हमारा बेटा भी आरक्षी है। तो मेरे प्यारे भाई ये बात आप अपने दिमाग में रखिएगा कि कोई भी कहे, अगर आप ये समझ लो, अगर गाइस आप अपने जीवन में सफल हो जाते हो ना, तो गाइस जितना आपका नाम होगा ना उससे दो गुना आपके माता-पिता का नाम होता है, समझ लो मेरे प्यारे भाई। और जितना आपको गाइस सम्मान मिलता है ना उससे चार गुना सम्मान आपके माता-पिता को मिलता है। ये मेरे प्यारे भाई आप समझते होंगे। और ये मैं जो कह रहा हूँ ये बात हंड्रेड परसेंट सही है। अब आपको सही लगे या ना लगे मुझे इससे मतलब नहीं है, बट मैं इतना ज़रूर कहूँगा मेरे प्यारे भाई, कभी भी हिम्मत मत हारना मेरे दोस्त, क्योंकि आपके माता पिता जो हैं वो आपकी जीत का इंतज़ार कर रहे हैं कि मेरा बेटा अगर पूरी जी जान पूरी शिद्दत के साथ पूरी रात मेहनत कर रहा है तो ये दावा है गाइस उनको एक दिन सिलेक्शन जरूर मिलेगा। वो सब समझ रहे होंगे, तो आप उनकी इस विश्वास को बिल्कुल भी ठेस मत पहुंचाइएगा, आप पूरी जी जान लगा दीजिए एक वर्दी पाने के लिए, ठीक है। आइए मेरे प्यारे भाई बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छियासी आपके सामने है कि भारत में मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से जवाबदेह होता है किसको? सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि लोकसभा को करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है ये कौन करते हैं? तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की जो नियुक्ति है वो कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि भारतीय गणतंत्र में किसी राज्य की सदस्यता जो है कैसी है? सही आंसर हो जाएगा भारतीय गणतंत्र में किसी भी राज्य की सदस्यता जो है गाइस ये अनिवार्य होती है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्न में से कौन सा राज्य का घटक नहीं है? इसका आंसर आप सब बता देंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि सत्ता, सत्ता जो है गाइस ये राज्य का घटक नहीं होता है, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही होगा। अगला कि धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का अर्थ क्या होता है? धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का अर्थ होता है धर्म विरहित राष्ट्र। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि आधुनिक समय में विधि का एकमात्र साधन है वह क्या है? देखो संविधान है तो थोड़ा आपको गाइस कठिन लग रहा होगा। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शासन। जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि सामाजिक समता, सामाजिक क्षमता, सामाजिक समता से क्या अभिप्राय है? सामाजिक समता का मतलब ये होगा कि समाज में कोई भी भेदभाव ना हो। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि किन दो प्रकार से नागरिकता प्राप्त होती है? सही आंसर हो जाएगा नैसर्गिक एवं अंगीकृत। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि कौन सा राजनीतिक अधिकार नहीं है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर शिक्षा का अधिकार जो है मेरे प्यारे भाई राजनीतिक अधिकार नहीं है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारत में राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसके समक्ष पेश करेंगे? तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि भारत में राष्ट्रपति जो है ये अपना त्यागपत्र जो है किसके समक्ष पेश करते हैं, सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वो उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देते हैं। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान की किस अनुसूची में क्षेत्रीय बाईस भाषाएँ सम्मिलित की गई हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आठवीं अनुसूची में करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रधानमंत्री। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि गरीबी हटाओ का नारा जो है ये किसके, गरीबी हटाओ नारे के साथ किसका नाम जुड़ा है? मतलब ये हुआ कि गरीबी हटाओ का नारा जो है गाइस ये किसने दिया, आपसे ये पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंदिरा गांधी के शासनकाल में दिया गया था। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए के संविधान के समान है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मौलिक अधिकार। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है आपके सामने क्वेश्चन नंबर हंड्रेड कि संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चौबीस अक्टूबर को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मित्र यहाँ पर हमने हंड्रेड क्वेश्चन को कवर कर लिया, बाकी बच्चे मेरे चार सौ क्वेश्चन मैं अभी उसे भी कवर कर लेता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे फिर से एक बार दिल की गहराई से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं वे एक बार क्लास को दिल से लाइक कर देंगे। जो चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ठीक है, ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। अगला क्वेश्चन नंबर एक सौ एक आपके सामने है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम भारतीय। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, वो हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने निम्नलिखित में से कौन से दिन मानव अधिकारों का घोषणा पत्र स्वीकार किया था? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो भी मित्र बता रहे हैं कि वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालयों में कितने जज होते हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने जज होते हैं, जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी पंद्रह बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन है।
तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 104 का कि जो संयुक्त राष्ट्र से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन है ये कौन सा है? बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय जो है कहाँ है? सही आंसर हो जाएगा वॉशिंगटन में। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? <coughs> सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा जर्मनी, ऑप्शन बी। अगला है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अंतर्गत कुल कितने राष्ट्र हैं? तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि कुल एक सौ तिरानवे राष्ट्र हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद की सदस्य संख्या कितनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर सी पंद्रह है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला कि इंटरनेशनल कम्युनिकेशन यूनियन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जेनेवा में, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि विश्व पर्यावरण दिवस जो है कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप सब फटाफट दे दीजिए, क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पाँच जून। जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि रेड क्रॉस के संस्थापक कौन थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 111 का जे एच ड्यूनॉन्ट, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि संयुक्त राष्ट्र संघ जो है ये कब अस्तित्व में आया? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका वो हो जाएगा वर्ष 1945 में। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो ये हेग में है, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा की अध्यक्ष एकमात्र कौन भारतीय महिला बनी थी? वो हो जाएगा Vijayalakshmi Pandit, option number D आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि वर्णभेद के विरुद्ध संयुक्त राज्य सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डरबन में, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य का कार्यकाल जो होता है ये कितने होते हैं, मतलब कितने वर्ष के होते हैं?
सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो वर्ष। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक मिनट रुको मेरे भाई, मैं पानी पीकर आता हूँ, उसके बाद क्लास आगे लेंगे, ठीक है। प्यारे भाई मैंने तो पानी पी लिया है, अब आप भी पानी पी लीजिए, उसके बाद क्लास शुरू करिए, ठीक है। आप जानते होंगे इसमें गाइस हमारे पाँच सौ प्रश्न है, तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, तो आप पानी वानी पी लीजिए, थोड़ा आराम कर लीजिए। देखो क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सबसे अधिक बार निषेधा निषेधाधिकार, निषेधाधिकार का मतलब होगा इस नकारात्मक यानी कि मना ही कर देना, का प्रयोग जो है किस देश ने किया, बताओ। जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सबसे अधिक बार निषेधाधिकार का प्रयोग किसने किया, वो किया रूस ने। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है यूएनडीपी, यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? देखो यहाँ पर मेरे प्यारे भाई यूएनडीपी का जो पूरा नाम है ये क्या है, United Nations Development Programme, United Nations Development Programme. सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि यूनेस्को का मुख्यालय जो है कहाँ स्थित है, इसका आंसर आप सब बता देंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा जेनेवा में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जेनेवा में। लगभग सभी मित्र यहाँ पर बताते हैं, बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी और निरपेक्ष, ये दो शब्द जोड़े गए थे, किस संविधान के संशोधन द्वारा, बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला है आपके सामने कि भारतीय संविधान को अपनाया गया किसके द्वारा, बता दीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, फटाफट आंसर दे दीजिए। देखो भारतीय संविधान जो है ये अपनाया गया किन के द्वारा, तो ये अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है आपके सामने कि संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया था। गाइस इसके पहले भी ये क्वेश्चन आपका आ चुका है, तो बता दीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो स्वीकृत कब किया गया आपसे कहा गया ना, पारित अगर बात की जाती मेरे प्यारे भाई तो दूसरा हो जाता, अगर स्वीकृत कहा जाएगा, लागू कब किया गया तो आप जानते हैं गाइस ये हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से, ठीक है, पूरे देश में। लेकिन यहाँ पर पारित स्वीकृत कब किया गया अगर आपसे पूछा जाता है तो याद रखना छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है आपके सामने कि भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी, मतलब किन्होंने की थी, बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा।
प्रथम दिनों की अध्यक्षता, मेरे प्यारे भाई प्रथम दिनों की अध्यक्षता यानी कि जिन्हें कहा गया अस्थायी अध्यक्ष, सही आंसर क्या हो जाएगा? Doctor Sachchidanand Sinha. Correct answer हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। अगला है कि संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संयुक्त प्रांत। जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि संयुक्त प्रांत का बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो है कहाँ हुआ था? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बता देंगे। करेक्ट आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो है ये कहाँ हुआ मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि दिल्ली में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? जब भारत अपना आज़ाद हुआ था उस समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लेबर पार्टी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे मित्र? Option number C. नेक्स्ट है आपके सामने किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? इसका आंसर आप दे दीजिए। सही आंसर हो जाएगा वर्ष 1935 अधिनियम। 1935 अधिनियम की प्रमुख विशेषता जो थी वह क्या थी? प्रांतीय स्वायत्तता। अगला है आपके सामने मेरे प्यारे भाई, इसका आंसर आप सबको बताना है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? इसका आंसर आप सब बता दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? इसका आंसर आप दे दीजिए। करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा Jawaharlal Nehru. Option number C आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है आपके सामने महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री नियुक्ति कब की नियुक्त कब किया गया? कहने का मतलब ये महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री जो सामग्री है मेरे प्यारे भाई, ये उन्होंने नियुक्त कब किया गया? जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं अठारह सौ अट्ठावन में, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया? मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 131 का वर्ष 1909 में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि रेगुलेटिंग एक्ट जो है ये कब पारित किया गया? इसका आंसर आप दे दीजिए फटाफट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
देखो, रेगुलेटिंग एक्ट जो है कब पारित किया गया, आपसे ये पूछा गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर वो हो जाएगा सत्रह सौ तिहत्तर में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि लिखित संविधान की अवधारणा ने सबसे पहले कहाँ जन्म लिया? मेरे प्यारे भाई कहा क्या गया, लिखित संविधान की अवधारणा अवधारणा ने सबसे पहले कहाँ जन्म लिया? इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा फ्रांस। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी फ्रांस बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला कि भारत का संविधान किस प्रकार का है, इसका आंसर आप दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा नम्य और अनम्य। सही आंसर क्या हो जाएगा? नम्य और अनम्य। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सबसे अधिक व्यापक संविधान किस देश का है? अब देखो, जब भी संविधान के बारे में बात की जाती है, हमारे देश के संविधान की सबसे बड़ी विशेषता यही है मेरे प्यारे भाई कि हमारे देश का जो संविधान है, यानी कि जो हमारे यहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन है, ये सबसे बड़ा है और लिखित है और सबसे अधिक व्यापक यानी सबसे अधिक लंबा संविधान है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका? वो हो जाएगा अपने इंडिया का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अपने भारत का। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जोड़ा गया? मेरे प्यारे भाई, इसके पहले आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय संविधान के प्रस्तावना में जो समाजवाद है ये किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, तो आपने बताया था बयालीसवीं। बस थोड़ा इसमें घुमाया गया, कहा क्या गया कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में कौन सा शब्द जोड़ा गया, तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर समाजवाद। करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संघवाद को किसने सहकारी संघवाद कहा है? इसका आंसर आप सब बता दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जी ऑस्टिन ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान की संरचना जो है किस प्रकार की है? देखो, भारतीय संविधान की संरचना जो है ये कुछ तो एकात्मक एकात्मक ही और कुछ जो है कठोर है। सही आंसर क्या हो जाएगा? कुछ एकात्मक एवं कुछ कठोर। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मतलब भारतीय संविधान का मेन कौन होता है बताना ये। कौन होते हैं? राष्ट्रपति। ठीक है, अगला, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है?
सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा संविधान। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया? संघवाद जो है किस देश से लिया गया? कनाडा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। अगला है कि भारत का संसदीय प्रणाली जो है ये ये प्रभावित हुई किस देश से? देखो मैं आपको बता दूँ कि अगर मैं कोशिश करूँगा तो लगभग लगता है मुझे कि तीन तीन साढ़े तीन घंटे तक मैं पाँच सौ प्रश्नों को कवर कर लूँगा, ठीक है। लेकिन इसमें आप सबका सहयोग चाहिए। जितनी जल्दी आप क्लास का गाइस आप आंसर दे देते हो, मतलब क्लास को शेयर कर देते हो, मैं उतनी जल्दी कवर कर लूँगा, ठीक है। मैं थोड़ा स्लो बोल रहा हूँ, मैं ज़्यादा तेज़ बोलूँगा तो क्लास पूरी ले भी नहीं पाऊँगा, गला बैठ जाएगा। देखो इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, भारत की जो संसदीय प्रणाली है ये किस देश से प्रभावित हुई? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंग्लैंड से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया? मेरे प्यारे भाई कानून के समान संरक्षण ये वाक्य जो है ये कहाँ से लिया गया? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा अमेरिका से। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपके सामने इसका आंसर आपको बताना है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं ये किस देश के संविधान के आधार पर निर्मित किए गए? देखो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आयरलैंड, ठीक है। पानी पीते रहना मेरे भाई, ठीक है। मुझे तो पानी पीना बहुत ज़रूरी पड़ गया है क्योंकि अगर मैं पानी नहीं पीऊंगा तो बोल नहीं पाऊंगा। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आयरलैंड, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है संसदीय शासन प्रणाली सबसे पहले किस देश में विकसित हुई? इसका आंसर आप सब बता दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ब्रिटेन से। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारत में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने उधार लिया था किस देश से? इसका आंसर आपको बताना है। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंग्लैंड से। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है अध्यक्षात्मक अध्यक्षात्मक शासन का उदय सबसे पहले किस देश में हुआ? अध्यक्षात्मक शासन का उदय सबसे पहले किस देश में हुआ? संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत में वैध वैध प्रभुसत्ता निहित है। भारत में वैध प्रभुसत्ता जो है ये किसमें निहित है? जिसका अध्ययन कर रहे हैं उसी में तो निहित होगी। कहने का मतलब है संविधान में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। भारत का सर, भारत में सर्वोच्च माना गया है किसे? इसका आंसर आपको बताना है।
भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं, इसका आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अब देखो मेरे प्यारे भाई, भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं? बाईस, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है आपके सामने कि भार-, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल अधिकारों का उल्लेख मिलता है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वो हो जाएगा भाग तीन में, भाग तीन में। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं, इसका आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थीं अगर आपसे कहा जाता है तो याद रखना मेरे प्यारे भाई आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी आठ। अगला है कि संविधान की छठी अनुसूची इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती। देखो
मैं आपको बता दूँ कि गाइस मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर सकता, क्योंकि मैं अगर सभी का एक्सप्लेन करूँगा तो आप समझते होंगे क्लास तो क्लास ही रहेगी, लगभग ये बन जाएगी आपकी गाइस बारह तेरह घंटे मैराथन क्लास अगर सभी एक्सप्लेन करोगे तो ना। तो इसीलिए मैं कोशिश करूँगा कि तीन साढ़े तीन घंटे में आपके पूरे क्वेश्चंस कवर हो जाए। पाँच सौ क्वेश्चन है, अगर वन लाइनर क्वेश्चन होते तो गाइस मैं डेढ़ घंटे में ही पूरा खत्म कर देता, लेकिन एम सी क्यूज़ हैं, थोड़ा देर रुकना पड़ता है, आप आंसर दो उसके बाद आगे बढ़ें, तो टाइम तो इतना गाइस आपका जाता ही है ना। तो देखो संविधान की छठी अनुसूची किस राज्य में लागू नहीं होती, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? बिल्कुल सही आपने दिया, बिल्कुल सही, मणिपुर में। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपके सामने कि मौलिक अधिकारों में संशोधन जो है ये करने में कौन सक्षम है? मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? कौन होते हैं? संसद, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपके सामने भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? इसका आंसर आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एकल नागरिकता, एकल नागरिकता करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के बीच में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है। देखो आप विदेश चले जाओ, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर थोड़ा सा मैं
एनर्जी फुल हो गया हूँ, पानी वानी पी लिए है ज़्यादा। तो देखो कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया। सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई, अगर आप बाहर चले जाते हो यानी विदेश चले जाते हो और अगर आप वहाँ पर कुल सात वर्ष बाहर रह लो ना, तो अपने यहाँ की तुम्हारी नागरिकता खत्म हो जाएगी, समझ लो। बीच बीच में आओ तो वो बात अलग है, लेकिन लगातार सात वर्ष रहो तो नागरिकता खत्म, ठीक है। तो बाहर मत जाना, नहीं तो नागरिकता खत्म हो जाएगी तो बाहर आने नहीं पाओगे। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपके सामने, भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? देखो भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? उन्नीस सौ छप्पन में। सबसे पहले किस राज्य का भाषा के आधार पर गठन किया गया? तो वो किया गया था आंध्र प्रदेश का। अभी गाइस आपने इसके पहले भी देख लिया। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। अगला है कि किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया? देखो कहा किया गया, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया? गाइस ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट बहुत है। गाइस अगर कहा जाए तो एकल नागरिकता तो अपने यहाँ है, लेकिन दोहरी नागरिकता कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? इसका आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर इकसठ, मतलब एक सौ इकसठ। सही आंसर हो जाएगा संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत राज्यों का यूनियन है, राज्यों का संगठन है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? सही आंसर हो जाएगा राज्यों के संघ के रूप में। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि संविधान के निम्नलिखित अनुसूचियों में से कौन सी दल बदल विरोधी कानून से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा दसवीं अनुसूची। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश देता है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद फोर्टी यानी अनुच्छेद चालीस। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला है कि किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखो मेरे प्यारे भाई, किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस किस रिट की कहा गया ना। अब मेरे प्यारे भाई कहा क्या गया, किसी भी कैदी, कैदी का मतलब क्या होता है? कैदी मतलब होता है बंदी, तो उसे बंदी प्रत्यक्षीकरण की आवश्यकता होगी ना, उसे प्रत्यक्ष करना होगा ना कि बंदी है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है कि वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार क्या है? अब देखो
गाइस आप समझते होंगे कि जो पहले भारत में संपत्ति का अधिकार था, ये क्या था? मौलिक अधिकार था। लेकिन अब जो है ये भारत में संपत्ति का अधिकार जो है मेरे प्यारे भाई, ये मौलिक अधिकार ना होकर के वैधानिक अधिकार हो गया है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार कैसा अधिकार है? देखो ये गाइस आपका पहले भी क्वेश्चन आया था, लेकिन इसमें थोड़ा लैंग्वेज चेंज किया गया बस, ठीक है। बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ क्या है मेरे भाई, क्या है? बिल्कुल मूल अधिकार है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपके सामने, नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका? जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि राज्य के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? करेक्ट आंसर हो जाएगा गोवा राज्य में। ये आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा अनुच्छेद इक्यावन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश दिया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद मतलब किसमें, मूल अधिकारों में, प्रस्तावना में, नीति निर्देशक तत्वों में, संशोधन में। देखो कल्याणकारी राज्य का जो गाइस आदेश है ये संविधान के किसमें दिया जाता है, आपसे ये पूछा गया। सही आंसर क्या हो जाएगा? नीति निर्देशक तत्वों में। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा वर्ष 1976 में। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की सूची निम्नलिखित में से किस भाग के रूप में जोड़ी गई थी? सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर सी, भाग नंबर चार में ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि निम्न में से किस वर्ष संविधान में मूल कर्तव्यों को अंततः स्थापित किया गया? वर्ष 1976 में। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि निम्न में से किस वर्ष संविधान में मूल कर्तव्यों को अंतः स्थापित किया गया? बस वही थोड़ा सा इसमें गाइस मतलब लैंग्वेज इसकी चेंज की गई। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वही वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में। ऑप्शन सी आपका इसका भी सही आंसर हो जाएगा। अगला है आपके संविधान, अगला क्वेश्चन है कि संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? इसका आंसर आप सबको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संसद को कौन भंग कर सकता है?
सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति भंग कर सकता है, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्न में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है? अनन्य भाग कौन सा इसमें नहीं हो जाएगा, वो हो जाएगा उपराष्ट्रपति जो है, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका। अगला है कि संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान कौन करता है? मेरे प्यारे भाई मैं आपको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए गए हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। टफ लगे आपको स्क्रीनशॉट तुरंत ले लिया करो ताकि आने वाले एग्जाम में आप इसे दोबारा रिवाइज कर सको। इसके अलावा मैं आप सबको बता दूं कि गाइस मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मैं आपकी क्लास को कवर करवाने की कोशिश कर रहा हूं कि जितने कम समय में आपके 500 प्रश्न कवर हो जाएं उतने गाइस मैं कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो सभी प्यारे भाई बहन जल्दी जल्दी आंसर दिया करो। और हमारे इस मेहनत को अगर लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ और लगता है कि इस बार आपको वर्दी मिल जाएगी, और अगर आपको कुछ दिख भी रहा है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, तो सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर दो, क्लास को शेयर कर दो। मैंने आप सबसे जो टारगेट कहा वो आपने अभी पूरा नहीं किया। सभी प्यारे भाई बहन क्लास को शेयर कर दीजिए एक बार, एक बार सभी मित्र क्लास को शेयर कर दो भाई। इतनी मेहनत लगती है, आप समझते होंगे। आप गाइस अगर आधे घंटे बोल लो तो आपकी एनर्जी देख लो कितनी लॉस होती है। और मैं आपके लिए गाइस इतनी देर से बोल रहा हूँ और अभी पता नहीं कितनी देर बोलना पड़ेगी, अभी एक सौ उन्यासी क्वेश्चन ही हुए हैं, अभी मेरे बहुत सारे क्वेश्चन बाकी हैं। तो मेरे प्यारे मित्र कृपया क्लास को शेयर कर दीजिए। आपके इस शेयर से, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है, ठीक है मित्र। सही आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है कि भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन जो है कब हुआ था? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा 1927 में। ए डी आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रही? 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। अगला है कि भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष जो है कौन होता है? बता दीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। सही आंसर हो जाएगा कार्यपालिका का अध्यक्ष जो है कौन होता है मेरे प्यारे भाई? इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति। अगला है आपके सामने कि भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? वो होते हैं राष्ट्रपति। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति। ये आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां किसमें निहित होती हैं?
इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस, समस्त कार्यपालिका की जो शक्ति है किसमें निहित होती है? ऑप्शन डी राष्ट्रपति में। अगला कि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा अप्रत्यक्ष रूप से। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव के संबंधित विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? चुनाव से संबंधित मेरे प्यारे भाई कहा गया है। राष्ट्रपति पद के चुनाव हेतु संबंधित विवाद को उच्चतम न्यायालय को निर्देशित किया जाता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है कि राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति जो है किसको देता है? राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? लोकसभा अध्यक्ष को। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मित्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? वित्त बिल के लिए किसकी पहले ही स्वीकृति आवश्यक है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति की। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राष्ट्रपति की। नेक्स्ट है आपके सामने कि निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति, किसकी राष्ट्रपति जो है नियुक्ति नहीं करता है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा योजना आयोग का। बिल्कुल सही मेरे प्यारे भाई, योजना आयोग का कौन करता है? तो प्रधानमंत्री। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने कि निम्न में से, निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए कितने माह के अंदर? अगर राष्ट्रपति का स्थान जो है यानी कि उनका जो गाइस पद है अगर वो रिक्त रहता है तो उसे कितने समय के अंदर भर दिया जाना चाहिए? छः माह के अंदर ही। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी, छः माह के अंदर। बी आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला कि राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है? लगभग सभी मित्र जानते होंगे और इजी भी है, आप जानते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा? एंग्लो इंडियन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है आपके सामने कि अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? विधायी अधिकार है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर किसकी सलाह ली जाती है?
अगर राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद हो जाता है तो सर्वोच्च न्यायालय की सलाह ली जाएगी। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि लाभ के पद पर निर्णय कौन करेगा? लाभ के पद पर निर्णय कौन करेगा? सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति एवं राज्यपाल। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति होते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही होगा। भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बारह सदस्यों को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? बारह सदस्यों को। डी आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था किसके द्वारा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संविधान सभा के द्वारा किया गया था। आपका ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। अगला है कि भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा? मेरे प्यारे भाई यहाँ पर देखो क्वेश्चंस हमारे 200 कंप्लीट हो चुके, बाकी बचे 300 क्वेश्चन, वो भी अभी कंप्लीट कर लेंगे, चिंता बिल्कुल भी ना करो, ठीक है। देखो भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता का सर्व सर्वधर्म समभाव कहता रहा? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि संसद में शामिल नहीं है, संसद में इसमें क्या शामिल नहीं है, इसका आंसर आपको बताना है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मुख्य निर्वाचन आयुक्त। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप में सक्षम होते हैं कौन? मेरे प्यारे भाई अगर लगता है मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, देखो मैं अपने कीमती समय निकालता हूँ आपके लिए, बहुत ही ज़्यादा कीमती समय हमारा है। ऐसा क्यों? क्योंकि गाइस मुझे ड्यूटी जाना होता है, बीच में और भी कई सारे वर्क होते हैं, और भी क्लासेस आपके लिए लेकर आना होता है, बहुत सारे गाइस क्लासेस होती थी। अब इस क्लास को बनाने के लिए, इस क्लास को बनाने के लिए गाइस मैंने रात भर मेहनत की है, कल रात भर मैंने मेहनत की है आपकी इस क्लास को बनाने के लिए। आप भी समझ सकते हो 500 प्रश्न को गाइस टाइप करना बहुत ही ज़्यादा कठिन कार्य है। और इसका जो गाइस कारण है ना, वो आप सबका टारगेट पूरा करने का कारण है, मतलब आप सबको सिलेक्शन दिलवाने के लिए मैंने ये कार्य किया है। और हमें ये उम्मीद ही नहीं, बिल्कुल विश्वास है, अगर आप पूरी लगन, निरंतरता और जुनून के साथ इसी तरीके से पढ़ते रहे तो निश्चित रूप से आप सबको वर्दी जरूर मिल जाएगी। बट मेरे प्यारे भाई अगर लगता है मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ तो एक बार मित्र इस क्लास को अपने मित्र तक शेयर कर दो, जो क्लास को लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दो, जो चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिला करे। देखो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा राष्ट्रपति। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शांति अशांति का फैसला जो है कौन करता है? राष्ट्रपति।
भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति है? इसका आंसर आपको बताना है। निलंबित निषेध, पूर्ण निषेध, पॉकेट, ये तीनों हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता? इसका आंसर आपको बताना है। देखो, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग नहीं ले सकता? मेरे प्यारे भाई, बिल्कुल सही आंसर होगा, बिल्कुल करेक्ट है। विधान परिषद के कोई भी भाग नहीं ले सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि एक ही व्यक्ति को कितनी बार भारत का राष्ट्रपति बनाया जा सकता है? देखो, एक ही व्यक्ति, कोई भी अगर कोई व्यक्ति है वह जितनी बार बन सकता है उतनी बार बन सकता है। बस केवल बनने के लिए उसके अंदर जो उसकी क्षमता है, उसके अंदर जो चाहत है ना, वो होनी चाहिए बस। तो मतलब क्या है कि कई बार वो बन सकता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट है कि लोकसभा का नेता कौन होता है? लोकसभा, थोड़ा सा समझना, लोकसभा कहा गया है, कौन होता है भाई? प्रधानमंत्री तो होगा, बिल्कुल। कौन होता है? प्रधानमंत्री। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? इसका आंसर आपको बताना है। अविश्वास प्रस्ताव जो है किस सदन में लाया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लोकसभा के सदन में। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? स्थगन द्वारा, विघटन द्वारा और अस्त्रावसान द्वारा, तीनों के द्वारा लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है कि लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? लोकसभा के सदस्य जो हैं ये अपना त्याग पत्र किसको देंगे?
किसको देंगे भाई लोकसभा सदस्य? अरे भैया लोकसभा सदस्य लोकसभा अध्यक्ष को तो ही देंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लोकसभा अध्यक्ष को। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला है, इसका आंसर आपको देना है कि लोकसभा सदस्यों के निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों पर निर्णय कौन करता है? बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। अब जब लोकसभा के सदस्य हैं तो इसके निर्योग्यता से संबंधित प्रश्न पर निर्णय कौन करेगा? लोकसभा के अध्यक्ष तो ही करेंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बिल्कुल परफेक्ट होगा मेरे प्यारे भाई। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा गया? इसका आंसर आप सबको बताना है। बहुत इजी है, बहुत ही सिंपल है, सभी जानते हैं। अभिरक्षक किसे कहा जाएगा? लोकसभा का, तो लोकसभा अध्यक्ष को ही तो कहा जाएगा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है?
कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। भारतीय संसद में शामिल है, बताना है आपको क्या क्या, बता दीजिए फटाफट, फटाफट बताइए फटाफट। सही आंसर हो जाएगा लोकसभा और राज्यसभा, ये दोनों गाइस जो हैं ये भारतीय संसद में शामिल हैं। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। अगला है कि बजट पहले किसके द्वारा पारित किया जाता है? बजट जो है किसके द्वारा पारित किया जाता है? याद रखना मेरे प्यारे भाई, बजट जो है किसके द्वारा पारित किया जाता है? लोकसभा के द्वारा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव जो है ये कब हुआ था? इसका आंसर आप सबको बताना है। लोकसभा के लिए बात की गई है, थोड़ा समझना। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फटाफट दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
सबसे ज़्यादा प्रतिनिधि कौन भेजता है मेरे प्यारे भाई? वह हो जाएगा अपना उत्तर प्रदेश, करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट, कौन सी लोकसभा के चुनाव चार चरणों में संपन्न हुए? इसका आंसर आपको बताना है।
चौदहवीं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी। नेक्स्ट, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है?
जब मेरे प्यारे भाई कहा क्या गया राज्यसभा, देखो लैंग्वेज थोड़ी इसमें बदली जाती है, बस क्वेश्चन वही रहता है मेरे भाई, क्वेश्चन पूरा वही रहता है, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा? बारह। कितने होंगे? बारह। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? पॉपुलेशन के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर। सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ की है? तो वह है अपने उत्तर प्रदेश की। हमारे उत्तर प्रदेश में तो सभी जनसंख्या बढ़ावत है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए। नेक्स्ट है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? इसका आंसर आप सबको बताना है। देखो मैं बोल सकता हूँ आपके लिए, इतनी मेहनत कर सकता हूँ आपके लिए, आपको केवल बैठकर देखना है, बस बस मोबाइल ऐसे देखते रहो, जो टफ लगे उसका स्क्रीनशॉट ले लो, इच्छा हो तो नोट्स कर लिया करो, बस केवल देखना है। और मैं बोलता रहता हूँ, मैं और भी ज़्यादा थक गया हूँ, फिर भी मैं रुकने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मैंने ठाना है पाँच सौ प्रश्न को करवाना है।
मेरे प्यारे भाई, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? कहा आपसे ये गया है, सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा पाँच सौ बावन। बी सी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है आपके सामने, भारत के उपराष्ट्रपति की स्थिति की तुलना किस देश के उपराष्ट्रपति से की जा सकती है? वो हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका के। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत के, वही तो भाई वही क्वेश्चन लिख दिया गया ना, थोड़ी सी गलती हो गई है। अगला है कि उपराष्ट्रपति को पद की अवधि कितने वर्ष की होती है? उपराष्ट्रपति के पद की, यहाँ पर क्यों होना चाहिए मेरे भाई, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। अरे ज़्यादा टाइपिंग करेंगे तो गड़बड़ी तो होगी ही। 223 का बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति के पद की अवधि कुल पाँच वर्ष की होती है। ए आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। राज्यसभा की बैठकों का जो सभापतित्व होता है ये कौन होता है, कौन करता है? भैया राज्यसभा के बैठकों का सभापतित्व कौन करेगा? उपराष्ट्रपति तो करता है। ए आंसर आपका तो सही आंसर हो जाएगा, ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किससे होता है या कैसे होता है, ये बताना है आपको। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा अप्रत्यक्ष रूप से। बी आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि किस सदन में अध्यक्षता करने वाले अधिकारी उस सदन का सदस्य नहीं होता, इसका आंसर आपको बताना है। उस सदन का सदस्य नहीं होता, option B Rajya Sabha. Correct answer क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि राज्यपाल के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? राज्यपाल के बैठकों की अध्यक्षता कौन करेगा, बता दो फटाफट। सही आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा उपराष्ट्रपति। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी धन विधेयक के पारित होने में राज्यसभा अधिक से अधिक कितनी देरी कर सकता है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, जो भी यहाँ पर बता रहे हैं कि कुल चौदह दिन तक देरी कर सकता है, मतलब कहा जाए तो दो सप्ताह तक, केवल और केवल दो सप्ताह तक देरी कर सकता है, इससे ज़्यादा नहीं कर सकता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है किसके द्वारा होता है? भैया बता दो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। मंत्रिमंडल के द्वारा तो किया नहीं जाता, जनता तो जान ही नहीं पाती है, लूट कर खा जाते हैं। <laughs> सही बात है नहीं? देखो मंत्रिमंडल तो नहीं है, जनता भी नहीं है, संसद के द्वारा किया जाता है मेरे प्यारे भाई। सही आंसर क्या हो जाएगा? संसद। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है कि भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जाता? भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जाता?
जब तक संसद की स्वीकृति नहीं मिलती ना, तब तक कोई सरकारी खर्चा नहीं कर सकते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है? जनता द्वारा कहा गया, बता दो। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लोकसभा। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा उपराष्ट्रपति। ए आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राज्यसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या सबसे अधिक है? जब जनसंख्या के आधार पर दिया जाता है तो समझते होंगे अपने उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भी ज़्यादा है। सही आंसर का हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। यहाँ पर उत्तर लिखा है, ठीक है, ये ऊपर लिखा है बट यहाँ पर पढ़ना मेरे प्यारे भाई उत्तर प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, इसका आंसर आप सबको बताना है। क्लास अच्छी लग रही है ना, लाइक कर दो सभी, क्लास को शेयर भी कर दिया करो मित्र, कहने की जरूरत ना पड़े, शेयर कर दिया करो। मैंने आप सबसे कहा कि टारगेट हमारा पूरा कर देना, लेकिन आप सब ऐसे मित्र हैं कि क्लास को शेयर तक नहीं करते हो, इतनी मेहनत लगती है। देखो मैं पहले तो गाइस मैं बहुत तेज़ बोल रहा था जब मैंने क्लास शुरू की, लेकिन धीरे धीरे मैं थोड़ा धीरे बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत तेज़ बोलूँगा ना तो क्लास खत्म हो जाएगी तुरंत। <laughs> समझ गए होंगे। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, सभी जानते हो, बिल्कुल सभी जानते हो, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन तो बिल्कुल सही होगा। अगला कि भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर लगातार दो बार कौन रहे? अरे बता दो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, लगभग जानते होंगे सभी। 235 बता दो पर कौन थे? वही मेरे भाई डॉक्टर एस राधाकृष्णन, या कहा जाए डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है? बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। संसद को, किसको है? संसद। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? इसका आंसर आप सबको बताना है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई? अनुच्छेद 19 के फर्स्ट में। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? भैया क्वेश्चन वही आ गया है ना, लेकिन बता दो क्या हो जाएगा, जानते होंगे किस वर्ष किया गया? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आपने बताया है, बिल्कुल सही, 1956 में। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य का क्षेत्र घटा या बढ़ा सकता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दो सौ उनतालीस नंबर।
इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा संसद। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको? भैया वही क्वेश्चन कहा गया, थोड़ा घुमाया गया बस, भाषा इसकी चेंज की गई। क्या हो जाएगा? संसद को ही तो है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option B. नेक्स्ट आपके सामने, भारतीय संविधान की अस्पष्टता उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद है। इसका आंसर आपको बताना है क्या हो जाएगा। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, जो भी यहाँ पर बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर 241 का अनुच्छेद 17 के अंतर्गत बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? याद रखना किस वर्ष किया गया था, उन्नीस सौ तिरपन में। सही आंसर क्या हो जाएगा मित्र? यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस तरह से भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है? बता दो, बता दो, बता दो, बता दो मेरे भैया, बता दो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। देखो, जन्म तो भारत में हो, इसका पंजीकरण भी भारत में ही हो, उसके वंशानुगत भी भारत में ही होने चाहिए, मतलब तीनों, तभी तो भारत की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन डी, ये सभी। मौलिक अधिकार को निलंबन कौन कर सकता है? इसका आंसर आप सबको बता देना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मौलिक अधिकार को निलंबन कौन कर सकता है? कौन कर सकता है? राष्ट्रपति कर सकते हैं। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत प्रवर्तित किया जा सकता है, किया जा सकता है? देखो, ये जो संख्या होती है ना, मैं जान नहीं पाता हूँ, मैं आपको सच से बता रहा हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत जैसे आसान वाला आ गया तो मैं जान जाता हूँ, ठीक है। और जैसे छः नौ आ गया, मैं गाइस मैं उसमें भ्रमित हो जाता हूँ। और ये लगभग कोशिश कर रहे हैं कि सीख जाएं, लेकिन सीख ही नहीं पा रहे हैं। देखो मित्र, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ना, हो जाएगा मौलिक अधिकार। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा, ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार निम्न में से किनको प्रदान किया जाता है? किनको प्रदान किया जाएगा भैया बता दो। सर्वोच्च न्यायालय को। बी आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया? इसका आंसर आप सबको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का, जो भी मित्र बता रहे हैं अनुच्छेद पच्चीस, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अगला है कि निम्नोक्त समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है?
अधिकार परीक्षा, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। भारत की संचित निधि से धन निर्गम पर किसका नियंत्रण है? संसद का है, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, किसी संसद सदस्य की अयोग्यता के संदर्भ में निर्णय कौन करता है? क्वेश्चन नंबर ढाई सौ। करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा राष्ट्रपति, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जितना समय अभी तक लगा इतना ही समय और लग जाएगा, ढाई सौ ढाई सौ पाँच सौ, मतलब अभी इतना ही देर और मुझे बोलना पड़ेगा क्लास के लिए, और आपको भी इतनी देर रुकना पड़ेगा अपने ज्ञान के लिए। तो मेरे प्यारे भाई, क्लास को अंत तक देखो, अच्छी लग रही है लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मित्र तक इस क्लास को शेयर भी कर दो, ठीक है। मैराथन क्लास है आपकी, और कल से मैं आपको बता दूं कि इतिहास के गाइस आपके बिल्कुल हम क्लास करवाएंगे, ठीक है। टॉपिक वाइज आपकी क्लास होगी और एक एक टॉपिक को हम क्लियर करते चले जाएंगे, ठीक है। किसी दल ने, सॉरी, किस दल ने, किस दल ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दी? हम्म, बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय जनता पार्टी तो है, बीजेपी तो है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर जो भी बतना, ना ना सॉरी सॉरी, देखो यहाँ पर मेरे प्यारे भाई, जो किस दल ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए, सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका हो जाएगा जनता पार्टी। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। एक मिनट, एक मिनट भाई, एक मिनट, सॉरी। देखो यहाँ पर किस दल ने दो वर्ष के समय, दो वर्ष के समय में कहा गया मेरे भाई, भारतीय जनता पार्टी ने, केवल जनता पार्टी होना चाहिए, ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। अगला है कि भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक और संप्रभुत्व निवास करती है किसमें, इसका आंसर आपको बताना है। देखो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री में, बिल्कुल सही होगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र है, इसका आंसर आपको बताना है, शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रधानमंत्री। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मित्र आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका, यहाँ पर कार्यपालिका है मिस्टर, यहाँ पर इसमें टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, कार्यपालिका, ये कार्यपालिका इस प्रकार, कार्यपालिका शक्ति किस किसके पास निहित होती है ये कहा गया है। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा मित्र प्रधानमंत्री में, बी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सदन का विघटन, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही होगा। भारतीय संघ का मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है किसके लिए?
भारतीय संघ का मंत्रिपरिषद जो है सामूहिक रूप से किसके लिए जिम्मेदार होता है? तो वो होता है गाइस लोकसभा के लिए। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? अब बड़े भैया क्वेश्चन का कहा गया आपसे, मंत्रिमंडल के बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री तो करेगा। ऑप्शन बी आपका तो सही होगा, बिल्कुल सही। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number B. Next है आपके सामने कि संघीय मंत्रिमंडल की बैठक का सभापतित्व कौन करता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। संघीय मंत्रिमंडल की बैठक का सभापतित्व जो है कौन करता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, प्रधानमंत्री। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है या किस अनुच्छेद में वर्णित है? सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 75 में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि यथार्थ में कार्यपालिका की समस्त सत्ता निम्नलिखित में से किसमें निहित है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मंत्रिपरिषद में। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मंत्रिपरिषद का मंत्रिपरिषद का जो अध्यक्ष होता है ये कौन होता है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रधानमंत्री। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि मंत्रिपरिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? कितने स्तर के होते हैं? तीन स्तर के होते हैं। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि मंत्रिपरिषद में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं रहता? संसदीय सचिव जो है गाइस मंत्रिपरिषद में शामिल नहीं होते हैं। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? लगभग सभी जानते होंगे। देखो राष्ट्रपति तो होते ही अपने यहाँ, उपराष्ट्रपति भी होते हैं, प्रधानमंत्री भी होते हैं, लेकिन उप प्रधानमंत्री बने कभी नहीं बने ना। अरे भैया होते ही नहीं तो बनेंगे कहाँ से? सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? अब देखो मेरे प्यारे भाई, यहाँ पर आप देखो इसमें कहा क्या गया था किसका भारतीय संविधान में उल्लेख नहीं है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी यहाँ पर। बट यहाँ पर क्या कहा गया कि भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे, ये कहा गया, ठीक है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल मेरे भाई उप प्रधानमंत्री कौन थे, तब वो हो जाएंगे आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव भारत में मंत्री परिषद रख सकती है? देखो कौन सा प्रस्ताव है जो भारत में मंत्री परिषद रख सकती है भैया? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? हो जाएगा विश्वास प्रस्ताव को, विश्वास प्रस्ताव को रख सकती है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number B. Next है आपके सामने कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 और 75 किन विषयों पर विचार करते हैं?
तो अनुच्छेद चौहत्तर पचहत्तर जो है ये किस विषय पर विचार करते हैं? मंत्रिपरिषद पर। ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा संघीय मंत्रिपरिषद जो है अपने आचरण के लिए किसके प्रति होता है? तो लोकसभा के प्रति। बी आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री उत्तरदायी होते हैं किसके प्रति? भैया थोड़ा घुमाया गया है, बता दो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। थोड़ा घुमाया गया है, घूम न जाना। सही आंसर हो जाएगा लोकसभा के प्रति। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट है आपके सामने कि स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? देखिए पहले पेज कितने बचे हैं आपके, अभी भाई पंचानवे पेज हुए हैं और लगभग एक सौ छियासी सतासी पेज है। तो देखो स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा यहाँ पर गणेश वासुदेव मावलंकर, या फिर कहीं-कहीं आपको ऑप्शन में जीवी जीवी मावलंकर भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इसको लेकर के आप बिल्कुल भी भ्रमित ना होइएगा, जीवी मावलंकर या गणेश वासुदेव मावलंकर कहा जाए बात एक ही है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके सामने, लेकिन नेक्स्ट से पहले सोच ये नहीं होनी चाहिए कि रास्ता अच्छा मिले, बल्कि ये होनी चाहिए कि जहां पांव रखे वो रास्ता अच्छा हो जाए। समझ गए? चलिए, लोकसभा का सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण या एवं नियंत्रण में कार्य करता है? लोकसभा का जो सचिवालय होता है भैया, ये कहा गया है, बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। जब लोकसभा का सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण या नियंत्रण में कार्य करता है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लोकसभा अध्यक्ष के पर्यवेक्षण में। आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के अध्यक्ष कभी नहीं रहे? भैया देख लो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। लोकसभा के अध्यक्ष कभी नहीं रहे कौन? इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा हुक्म। यहाँ पर जो मेरे प्यारे भाई लिखा गया है बलिराम भगत ये थे, हाँ बिल्कुल, जो केबी के राम के केवी के सुंदरम है मेरे प्यारे भाई, केवी के सुंदरम ये लोकसभा के अध्यक्ष नहीं रहे हैं। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, इसका जो निश्चय है ये अंतिम रूप से कौन करता है? यह क्वेश्चन आपका जितना कहा जाए उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका विनिश्चय जो है अंतिम रूप से कौन करता है, ये कहा गया है आपसे। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। लोकसभा में विपक्ष के रूप के किसी दल के नेता के रूप में मान्यता किससे प्रदान द्वारा दी जाती है, किसके द्वारा दी जाती है, बता दो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि लोकसभा अध्यक्ष अपना इस्तीफा जो है ये किसको भेज सकता है, इसका आंसर आपको बताना है।
इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वह हो जाएगा यहाँ पर उपाध्यक्ष को लोकसभा अध्यक्ष जो है लोकसभा उपाध्यक्ष को अपना इस्तीफा देगा। जैसे राष्ट्रपति अपना इस्तीफा, अपना त्याग पत्र किसको देता है? उपराष्ट्रपति को देता है। उसी प्रकार लोकसभा अध्यक्ष जो है अपना इस्तीफा किसको देगा? उपाध्यक्ष को देगा, लोकसभा उपाध्यक्ष को देगा मेरे प्यारे भाई। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, बट रुकने वाले नहीं है, ठीक है। जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई उसका अध्यक्ष कौन था? बता दीजिए। बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता थी। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। सही आंसर क्या हो जाएगा मित्र? Option D. नेक्स्ट, जिला परिषद का मुख्य कार्य क्या है? इसका आंसर आपको बता देना है कि जिला परिषद का मुख्य कार्य, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समन्वय एवं पर्यवेक्षण। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्या होगा? समन्वय एवं पर्यवेक्षण। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है कि ग्राम पंचायत का निर्वाचन कराना निर्भर करता है किन के ऊपर? ग्राम पंचायत का निर्वाचन कौन करवाता है? राज्य सरकार करवाती है भैया। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल परफेक्ट होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। 1977 में पंचायती राज व्यवस्था की समीक्षा के लिए गठित समिति की मध्यस्थता किसने की? इसका आंसर आपको बताना क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो सौ उन्यासी का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अशोक मेहता। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायत का गठन होता है किस स्तर पर? पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायत का जो गठन होता है किस स्तर पर होता है, किस गठन पर होता है, बताना आपको, ठीक है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ग्राम स्तर पर। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट, पंचायती राज प्रणाली जो है कहाँ नहीं है, मतलब किस प्रदेश में नहीं है, इसका आंसर आपको बताना है। अरुणाचल प्रदेश में नहीं है मेरे भाई। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। नेक्स्ट है कि निम्न में से भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ, यह क्वेश्चन आपसे कहा गया है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चेन्नई में। याद रखना इंपॉर्टेंट बहुत है मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे?
तो देखो यदि पंचायत भंग होती है ना तो दो महीने के अंदर ही सब कुछ कर लेना होना आता है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका option no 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 मेरे भैया पंचायत भंग होती है कहा गया ना छः माह के अंतर्गत, सॉरी छः माह होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग भी घूमने लगा है, बहुत देर हो गया बोलते बोलते। एक मिनट रुको मेरे भाई, मैं पानी पी लूँ एक बार, ठीक है, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, नहीं तो पूरा सब बेकार हो जाएगा और दिमाग भी नहीं काम कर रहा है। हालांकि चलो पचासी तक कंप्लीट कर दे। पंचायती राज संस्थाएं अपनी निधि हेतु निर्भर हैं किस पर? पंचायती राज संस्थाएं अपनी निधि हेतु किस पर निर्भर हैं? सरकारी अनुदान पर निर्भर होती हैं। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने, पंचायती स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व जो है कौन करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा पंचायती स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व ग्राम मुखिया करता है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि पंचायती राज संस्थान के अधिकतम आय का स्रोत है, इसका आंसर आपको बताना है क्या हो जाएगा। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा यहाँ पर जो भी मित्र बता रहे हैं कि सरकारी अनुदान बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पंचायती चुनाव के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु सीमा होनी चाहिए कितनी? उनकी जो न्यूनतम आयु सीमा होनी चाहिए कितनी होनी चाहिए? इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मित्र राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई आपसे ये कहा गया है, याद रखना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला कि दल बदल विरोध कानून से संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है? कौन सा संशोधन संबंधित है आपसे ये कहा गया है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बावनवां संशोधन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि निम्नलिखित में से संविधान संशोधन में से कौन सा संसद में पक्ष परिवर्तन करने से निषिद्ध करता है? बस थोड़ा घुमाया गया है, क्वेश्चन वही है बावनवां संशोधन। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है आपके सामने किसी क्षेत्र को अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र या जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है, ये कहा गया है मेरे भाई। क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा राष्ट्रपति को। लगभग सभी मित्र का आया बिल्कुल सही, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है अशोक मेहता समिति किससे से संबंधित है? मेरे प्यारे भाई क्लास को शेयर कर दो, मैंने आप सबसे कहा, आपने कहा भी मैं आपका साथ दूंगा, बट आपने साथ नहीं दिया। सभी मित्र क्लास को शेयर कर दो एक बार। अशोक मेहता समिति किसी से संबंधित थी आपसे ये कहा गया, सही आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा यहाँ पर पंचायती राज से। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में पंचायती राज जो है ये प्रारंभ किया गया कब से?
क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरानवे का सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी से, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के संविधान में प्रथम संशोधन जो है कब हुआ था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट आंसर दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। संविधान संशोधन जो है ये प्रथम संशोधन जो है भारत में के संविधान में कब हुआ, ये क्वेश्चन कहा गया है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गाइस उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा वयस्क मताधिकार की आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? सभी जानते हैं, बता दीजिए। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया नया अनुच्छेद संबंधित है किससे? इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मूल कर्तव्यों से, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। भारतवर्ष में मताधिकार की आयु को किस ढंग से 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया, किस ढंग से बता दो। करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संवैधानिक संशोधन द्वारा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। वह संवैधानिक संशोधन कौन सा है जिसके द्वारा राजनीतिक दल बदल पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है या लगाया गया था? इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो सौ अट्ठानवे का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं उन्नीस सौ पचासी का बावनवां संविधान संशोधन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के संशोधन में कौन सा संशोधन केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को सीमित करता है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका इक्यानवा इक्यानवा मतलब कि नब्बे और एक पहला इक्यानवा जो संशोधन है मेरे प्यारे भाई, ये भारतीय संविधान का जो संशोधन है इक्यानवा, ये संशोधन केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को सीमित करता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वी, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका option number V. Question number तीन सौ है आपके सामने, इसका आंसर बताना है कि संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है, इसका आंसर आप सबको बताना है। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन प्रकार से, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई हमने यहाँ पर 300 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया और बाकी बचे हैं 200 क्वेश्चंस, चलिए उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। और ये गाइस थोड़ा गला वाला बैठ गया है, मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा है और एक दो क्वेश्चन बीच में गलत भी हो गए इसी कारण से, बट कोई बात नहीं गाइस, हम कोशिश करते हैं। अभी अभी तो हमारे अंदर तो जान अभी है ही, जब तक जान है तब तक गाइस मैं आपके लिए पूरी चीज़ जान लगाता रहूँगा, <laughs> समझते होंगे ना। चलिए अब देखो मैं आपको बता दूं कि 300 तक मैंने कंप्लीट कर लिया था और अब गाइस मैंने अपने बुक से ले लिया है, ठीक है। वो बुक मैंने जो है यहाँ पर 300 ही तक दिया था, ठीक है, बुक में हमारे। तो गाइस सब मैंने अगली बुक से लिया है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्रपति जो है ये किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा को भंग कर सकते हैं। देखो मैं आपको बता दूं कि इसमें चार के चारों ऑप्शन गलत लिखे हैं मेरे प्यारे भाई, ठीक है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, अनुच्छेद पचासी। याद रखना मेरे प्यारे भाई, राष्ट्रपति जो है किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा को भंग कर सकता है, तो ये अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर पचासी वाला, ठीक है। एक कोई भी ऑप्शन यहाँ पर सही नहीं लिखा गया था, ठीक है। ये बुक में गलती थी तो मैंने फिर भी ले लिया है कि आप पढ़ो तो गलत मत करना मेरे भाई, पचासी अनुच्छेद के अंतर्गत, ठीक है।
नेक्स्ट है कि भारतीय संघ में है। अब देखो भैया, भारतीय संघ में 22 राज्य 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं ना, ऐसा तो मैंने सुना भी नहीं। 25 राज्य 6 केंद्र शासित प्रदेश, अरे ऐसा देखा भी नहीं। 24 राज्य 7 केंद्र शासित प्रदेश, ये तो हो ही नहीं सकता। 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश, ये बिल्कुल सही है। देखो यहाँ पर ये लिखा था 8, तो मैंने इसे कट कर दिया, ठीक है, क्योंकि आप सबको पता है इसकी अब 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हो चुके हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब स्वीकार किया गया। अब इसका आंसर आप सबको बताना है लगभग। अरे ये इजी बहुत है भैया, बता दो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई, भारतीय संविधान द्वारा भारतीय संविधान को कब स्वीकार किया? स्वीकार करने की बात की जाएगी तो मैंने आप सबको पहले ही बता दिया था कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास माना जाएगा, ठीक है। लेकिन लागू कब किया गया अगर कहते हैं तो गाइस तब 26 जनवरी 1950 हो जाता। लेकिन अगर स्वीकार कब किया गया तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास वाला सही होगा। नेक्स्ट है कि बयालीसवें संवैधानिक संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में किन शब्दों को जोड़ा गया, इसका आंसर आपको बताना है। बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। एक मिनट यार, एक मिनट। हाँ तो बिल्कुल सही है, सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये शब्द जोड़े गए हैं बयालीसवें संवैधानिक संशोधन में। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है कि इस भारतीय संविधान का प्रारूप बहुत कुछ कहाँ से लिया गया, मतलब भारतीय संविधान का प्रारूप जो अधिकतर है ये कहाँ से लिया गया, 1935 के अधिनियम से, कानूनी समिति से, गांधी जी के विचारों से, नेहरू जी के विचारों से। सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा 1935 के अधिनियम से। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया। मेरे भाई क्वेश्चन क्या कहा गया आपसे, भारतीय संविधान का निर्माण किसने कहा किया। अब देखो अगर मुख्य रूप से कहा जाएगा गाइस तो वो हो जाएगा संविधान सभा ने किया, ठीक है, संविधान सभा ने मिलकर किया था भारतीय संविधान का निर्माण। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे बिल्कुल सही होगा। अगला है कि भारत की संविधान सभा के अंतर्गत झंडा समिति का अध्यक्ष कौन था, इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सात।
सही आंसर हो जाएगा J B Kripalani, option number C आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य कौन थे? भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य कौन थे? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया, फटाफट दे दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा A K Aiyar, option number D आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से किस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है? ये गाइस आप समझते होंगे कहा क्या गया आपसे कि किस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर या बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और संविधान की आत्मा कहा था, यह क्वेश्चन कहा गया है, बता दीजिए। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने भारत का राष्ट्रीय प्रतीक जो है कहाँ से लिया गया? सभी मित्र जानते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दे दीजिए, इंपॉर्टेंट बहुत है। लाइक कर दो, लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल भी ना करो मेरे प्यारे भाई, क्लास को लाइक कर दो एक बार। देखो भारत का राष्ट्रीय प्रतीक कहाँ से लिया गया? सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका वो हो जाएगा option number A, correct answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? इसका आंसर सभी जानते हैं, बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया मेरे प्यारे भाई? ये मुंडकोपनिषद से लिया गया। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, मुंडकोपनिषद से ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। अगला कि संविधान सभा द्वारा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब मान्यता दी गई? बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। संविधान सभा द्वारा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब मान्यता दी गई? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय ध्वज में क्रमानुसार ऊपर से नीचे की ओर रंग है, ये कौन है? मैंने आप सबसे गाइस रिक्वेस्ट किया था कि आप सब प्यारे मित्र क्लास को शेयर कर दो, बट आपने किया नहीं। चलिए कोई बात नहीं, मैं तो आपके लिए पूरी जी जान लगा रहा हूँ। अब आप अपनी जिम्मेदारी समझो ना समझो, आप हमारे लिए मेहनत करो ना करो मुझे कोई फर्क नहीं है, लेकिन आपको अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए मेरे भाई। अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ, देखो बहुत ही ज़्यादा मैंने आज बोल दिया है, थोड़ा तेज भी मैं बोलने की कोशिश करता हूँ, फिर भी गाइस मैं थोड़े धीमे बोल पाता हूँ क्योंकि बहुत देर हो गया है। गाइस तीन सौ तेरह नंबर क्वेश्चन पे हम पहुँच चुके हैं, बट आप ऐसे मित्र हैं कि क्लास में अभी तक लाइव की संख्या जो हंड्रेड प्लस नहीं करवा पाई। मेरे भाई क्लास की में लाइव की संख्या हंड्रेड प्लस करवा दो मित्र, हंड्रेड प्लस होने चाहिए। मैं आप सबसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूँ। साढ़े सात बजे आपकी डेली क्लासेस होती हैं, आप सब समझते ही हैं, ठीक है। भारतीय ध्वज में क्रमानुसार ऊपर से नीचे की ओर रंग कौन सा है भैया? केसरिया, सफेद, हरा। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रीय ध्वज में लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है ये क्या है भैया? इसका आंसर बता दो, बता दो बहन जी, बता दीजिए।
थ्री रेशियो टू मतलब तीन अनुपात दो है मित्र। सही आंसर लंबाई का अनुपात तीन और चौड़ाई का अनुपात दो, ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। तिरंगे को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में किस अधिवेशन में अपनाया गया? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। देखो, तिरंगे को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में किस अधिवेशन में अपनाया गया, ये आपसे कहा गया, ठीक है। कहा क्या गया, किस अधिवेशन में? मेरे प्यारे भाई याद रखना इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा लाहौर अधिवेशन में। सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपके सामने, भारत में राष्ट्रगान जो है ये प्रथम बार कब गाया था? भारत में राष्ट्रगान प्रथम बार कब गाया गया बता दो। सही आंसर हो जाएगा 27 दिसंबर 1911। ए आंसर आपका परफेक्ट होगा। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय गान प्रथम बार कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कलकत्ता अधिवेशन 1911 में। वी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा, कलकत्ता अधिवेशन 1911 में। जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत के राष्ट्रगान जन गण मन के रचनाकार कौन है? सभी जानते हैं, बता दो। अरे इतना इजी तो छोटे छोटे बच्चे जानते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रविंद्रनाथ टैगोर। सही आंसर क्या हो जाएगा? रविंद्रनाथ टैगोर। वी आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। सर्वप्रथम गीत, सर्वप्रथम जो गीत है राष्ट्रीय गीत, ये गाया गया कहाँ पर, मतलब किस अधिवेशन में और कब? राष्ट्रीय गीत जो है ये सबसे पहले किस अधिवेशन में गाया गया, ये आपसे पूछ रहा है। सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा अठारह सौ छियासी के कांग्रेस अधिवेशन में। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा, ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, भारत के राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बता दीजिए। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। शक संवत पर आधारित भारत का राष्ट्रीय पंचांग कब अपनाया गया? शक संवत पर आधारित भारत का राष्ट्रीय पंचांग कब अपनाया गया, यह क्वेश्चन आपसे कहा गया है। बता दीजिए फटाफट राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा मित्र। ए आंसर जो भी मित्र बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि संपत्ति का अधिकार क्या है, इसका आंसर आप सबको बताना है। देखो संपत्ति का अधिकार मेरे भाई कहा गया है आपसे, समझने की कोशिश करना। संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार था, बट अब इसे कर दिया गया कानूनी अधिकार। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। भारतीय संविधान में अब कितने मूल अधिकार हैं? देखो मूल अधिकार आपसे कहा गया, याद रखना मेरे प्यारे भाई। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका, वो हो जाएगा छह। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, पहले सात थे बट अब हटा दिया गया तो छह ही बचे ना। प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? इसका आंसर आप सबको बताना है। प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है?
इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि भाषण स्वतंत्रता में बिल्कुल सही होगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है। अब मैं थोड़ा फास्ट चलूंगा, बहुत ही ज़्यादा टाइम हो रहा है। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष स्थिति प्रदान की गई थी? गाइस देखो यहाँ पर की गई थी ना, अब तो है नहीं मेरे प्यारे भाई, अनुच्छेद 370। सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन बी, जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट अगला है कि निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किसी भी रूप में आस अस्पृश्यता निषेध के प्रावधान है? मेरे भाई क्वेश्चन वही है, इसके पहले भी रिपीटेड क्वेश्चन आया है। सही होगा अनुच्छेद सत्रह। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अनुच्छेद सत्रह। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड से संबंधित है? मेरे भाई क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 44। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? फटाफट आंसर दे दीजिए सभी मित्र। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जितनी जल्दी आंसर देंगे उतनी जल्दी मैं आगे बढ़ जाऊंगा। फटाफट आंसर दीजिए सभी मित्र, क्या हो जाएगा? देखो भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? सही आंसर हो जाएगा लोकसभा के प्रति। जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं लोकसभा के प्रति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राज्यसभा और लोकसभा में किसी बिल पर समझौता ना होने पर मामला सौंपा जाता है किनको? बहुत ज्यादा कर दिए, बहुत ज्यादा फास्ट करेंगे तो चल नहीं पाएगी क्लास, ठीक है। राज्यसभा और लोकसभा में किस बिल पर समझौता, किसी भी बिल पर समझौता ना होने पर मामला सौंप दिया जाता है किसको मेरे भाई? ये कहा गया है आपसे, याद रखना राज्यसभा एवं लोकसभा की संयुक्त बैठक को। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी मित्र ऑप्शन डी बताने बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि उस देश में संसदीय सरकार अधिक अस्थायी है जहां पर, अब आपको बताना है जहां पर क्या, कैसे क्या होना चाहिए, बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन पूरा देखो, बता दिए आंसर सही क्या हो जाएगा फटाफट। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई उस देश में संसदीय सरकार अधिक अस्थायी है जहां पर, जहां पर क्या, बिल्कुल जहां पर दो बड़ी पार्टियां हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कि भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व जो होता है ये कौन करता है? सभापतित्व कौन करता है बताइए। सही आंसर हो जाएगा लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। सही आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? इसका आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा जी we Mavalankar. Correct answer क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई आपका ऑप्शन डी। मित्र क्लास को लाइक कर दो, अभी तक ऐसे को भी कुछ बच्चे क्लास को लाइक नहीं किए हैं, लाइक कर दो। अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूं तो लाइक करना आपका फर्ज बनता है। क्लास को लाइक कर दो, उसके बाद आगे हम बढ़ेंगे। पहले लाइक कर दो, शेयर कर दो, तब हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा थक चुके हैं आप, इतने स्वार्थी ना बनो, पहले लाइक शेयर करो तब फिर आगे बढ़ेंगे, पहले करो सभी तब।
चलिए कोई बात नहीं, आप करो ना करो, मैं आपके लिए गाइस पूरी जी जान लगा दूंगा, ठीक है। तो लोकसभा में निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु कितनी है, क्वेश्चन आपसे कहा गया है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का, जो भी मित्र बता रहे हैं कि पच्चीस वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि लोकसभा के चुनाव के लिए कौन अधिसूचना जारी करता है, इसका आंसर आप सबको बताना है। लोकसभा के चुनाव के लिए कौन अधिसूचना जारी करता है? भैया चुनाव के लिए तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त ही होगा ना, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर बी जो बिल्कुल सही हो जाएगा। लोकसभा में कितने एंग्लो सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है? भैया दो करता है, कौन कौन? एंग्लो इंडियन। सही आंसर क्या हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है आपके सामने लोकसभा की अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? ये दो तीन बार आपका क्वेश्चन आया है, कारण क्या है, इंपॉर्टेंट बहुत है, पाँच सौ बावन होनी चाहिए, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि राज्यसभा की गणपूर्ति या फिर जिन्हें आप कहते हैं कोरम, कुल सदस्य संख्या का कितना भाग होता है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा कुल सदस्य संख्या का दहाई होता है। कहने का मतलब है यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, हो जाएगा एक बटे दस, यानी एक दहाई होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि राज्यसभा में चुने गए सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होनी चाहिए? राज्यसभा में चुने गए अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए, ये कहा गया है। और इसका लगभग सभी मित्र का आंसर भी सही आ रहा है। सही आंसर हो जाएगा अधिकतम संख्या जो होनी चाहिए कितनी होनी चाहिए आपसे कहा गया है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो सौ अड़तीस। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू होने की अधिकतम अवधि कितनी होती है? राष्ट्रपति शासन जो है कितनी अवधि तक लागू हो सकता है? छह महीने से कुछ भी ज्यादा नहीं होना चाहिए। ए आंसर आपका बिल्कुल सही हुआ, छह माह तक, ठीक है। अगला है कि भारत, भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा। इस क्लास की पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel exam guruji by arvind sir पर मिल जाएगी, ठीक है। आप टेलीग्राम पर जाकर के इस क्लास की पीडीएफ को देख सकते हैं। भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका राष्ट्रपति। वी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रपति अपने पद से त्याग पत्र किसको देता है? कहने का मतलब है राष्ट्रपति जो है अपना त्याग पत्र जो है किसको देता है? सभी जानते हैं, बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो राष्ट्रपति अपना जो गाइस त्याग पत्र किसको देता है? उपराष्ट्रपति को देता है। सही आंसर हो जाएगा आपका। जो भी मित्र यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता? भैया राष्ट्रपति जो है किसकी नियुक्ति नहीं करेगा, यह क्वेश्चन आपसे कहा गया है। सही आंसर हो जाएगा मित्र याद रखना राष्ट्रपति जो है किसकी नियुक्ति नहीं करता? उपराष्ट्रपति की नहीं करता है ना। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस अधिकारी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है? किस अधिकारी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ये आपसे कहा गया है। फटाफट आंसर दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो, महान्यायवादी की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति ही करता है, नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति ही करता है, निर्वाचन आयोग की भी नियुक्ति राष्ट्रपति ही करता है। मतलब उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने, राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान में कौन भाग लेते हैं? मतदान में कौन भाग लेते हैं? यहाँ पर आप ऑप्शन को देखो, उसके बाद आंसर दो क्या हो जाएगा। राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान में कौन भाग लेते हैं आपसे कहा गया है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, वह हो जाएगा लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं एवं केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ये जो बड़कवा दिया गया है यही होगा आपका, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कौन करता है? इसका आंसर आपको बताना है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति कहा गया, ठीक है, राष्ट्रपति की बात नहीं की गई है। उपराष्ट्रपति का जो निर्वाचन है मेरे प्यारे भाई कौन करता है? लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका आंसर आपको बताना है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितनी आयु तक, कितनी आयु प्राप्त करने तक कार्यरत रहते हैं? मेरे भाई देखो, यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की बात की गई है ना, जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जब तक उनकी उम्र पैंसठ वर्ष हो ना जाए। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा, पैंसठ वर्ष तक, ठीक है मित्र। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वी। अगला कि सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? इसका आंसर आप सबको बताना है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश, जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फातिमा बीवी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि केरल का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर आप सबको बताना है। कमर में दर्द होने लगा मेरे भाई, कमर में दर्द होने लगे हैं बैठे बैठे। सही आंसर हो जाएगा एर्नाकुलम में है मेरे भाई, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि महान्यायवादी या फिर जिन्हें आप कहते हो अटॉर्नी जनरल के बारे में क्या सत्य है। आपको ऑप्शन चारों देखना होगा, उसके बाद आंसर देना होगा। ऑप्शन पहले चारों देखिए, इसके लिए आप पांच सेकंड का समय लीजिए। देखो महान्यायवादी के बारे में क्या सत्य है कहा गया मेरे भाई, इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा महान्यायवादी के बारे में सत्य कहा गया। थोड़ा सा समझना मेरे प्यारे मित्र, क्वेश्चन क्या कह रहा है थोड़ा सा समझना। वह संसदीय समिति की किसी भी कार्यवाही में भाग ले सकता है, सही कहा गया है। संसद के किसी सदन के कार्यवाही में भाग ले सकता है, परंतु उसे मतदान करने का अधिकार नहीं, ये भी सही कहा गया है। वह संसद को आदेश दे सकता है, ना ना ना, केवल और केवल भाग ले सकता है, लेकिन आदेश तो दे नहीं सकता। कहने का मतलब है मेरे भाई ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि भारत का सॉलिसिटर, भारत का सॉलिसिटर जनरल होता है, इसका आंसर आपको बताना है। भारत का सॉलिसिटर जनरल कौन होता है? एक प्रशासनिक अधिकारी, एक न्यायिक सलाहकार, राष्ट्रपति का कानूनी सलाहकार, प्रधानमंत्री का कानूनी सलाहकार, क्या होगा इसका परफेक्ट आंसर?
देखो इसका जो परफेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा एक न्यायिक सलाहकार, भारत का सॉलिसिटर जनरल होता है। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने निम्नलिखित में से, देखो यहाँ पर थोड़ा स्पष्ट नहीं है फिर भी आप समझना मैं बोल रहा हूँ। निम्नलिखित में से संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है यद्यपि वह उसका सदस्य नहीं होता। मेरे भैया इसका आंसर बता दो क्या हो जाएगा। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महान्यायवादी, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने निम्न राज्यों में से किस राज्य का अपना उच्च न्यायालय नहीं है, बता दो यहाँ पर ये प्रदेश लिखा है, ठीक है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 52 का। जो भी मित्र बता रहे हैं कि मणिपुर का अपना उच्च न्यायालय नहीं है, बिल्कुल करेक्ट होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे, ये क्वेश्चन कहा गया। देखो मैं आप सबको बता दूं कि कल से आपकी हिस्ट्री की का टॉपिक वाइज क्लास होगी, ठीक है। टॉपिक वाइज क्लास आपकी कल से होगी। हिंदी की टॉपिक वाइज क्लास आपकी चल ही रही है, आप समझते होंगे। जैसा कि गाइस आज दो दिन में आपकी भाषा और भारतीय भाषा से संबंधित, हिंदी और भारतीय भाषा से संबंधित क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हिंदी में, और हम कल आपसे हिस्ट्री की भी क्लास कर देंगे। जैसे कि जो UP POLICE के सिलेबस में दिया गया है मेरे प्यारे भाई, यूपीपी के सिलेबस में, उस सिलेबस के अनुसार से मैं आपकी पूरी स्टडी करवा दूंगा, ठीक है, आप निश्चिंत रहिए। देखो भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त थे, ये क्वेश्चन आपसे कहा गया है। सही आंसर हो जाएगा सुकुमार सेन, ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट है कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है, इसका आंसर आप सबको बताना है। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुए थे, इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? भारत में प्रथम आम चुनाव मेरे भाई कहा गया है और इंपॉर्टेंट है, वो हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। भारत में पंचायती राज कब प्रारंभ किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर आप सबको बताना है। भारत में पंचायती राज कब प्रारंभ किया गया, फटाफट आंसर दे दीजिए सभी मित्र, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो भारत में पंचायती राज कब प्रारंभ किया गया, ये क्वेश्चन आपसे कहा गया है। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 56 का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ में बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के संविधान का तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के पारित किए जाने का कारण क्या है, थोड़ा ऑप्शन देखने के बाद आंसर दीजिएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई वह हो जाएगा पंचायती राज को बल प्रदान करना। सही आंसर क्या हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय आपात की घोषणा स्थिति कर सकता है, ठीक है, इसका आंसर आप दे दो, बता दीजिए। अनुच्छेद तीन सौ बावन ए आंसर आपका सही होगा। एक मिनट को मेरे बड़े भाई पानी पियाए तब, ठीक है।
देखो, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति जो है ये राष्ट्रीय आपात की घोषणा की स्थिति कर सकता है? और इसके पहले भी क्वेश्चन आ चुका है तीन सौ बावन संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत। ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। भारत सरकार का राष्ट्रपति किसके लिखित सुझाव पर आपातकाल घोषित कर सकता है? लिखित सुझाव पर, ठीक है, किसके सुझाव पर यह कहा गया है, बता दो फटाफट। और लगभग अभी इसके बाद ये सौ क्वेश्चन कवर कर देंगे तो हमारा चार सौ पूर्ण हो जाएगा और सौ और कवर कर लेंगे पाँच सौ हमारा कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उनसठ का, वो हो जाएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल के सुझाव पर, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि संसद की मंजूरी से कितने समय तक राष्ट्र, राष्ट्रीय आपातकाल प्रभावी रह सकता है? अगर कहा जाए तो अधिकतम केवल और केवल छः महीने तक, ठीक है, छः माह तक अधिकतम राष्ट्र राष्ट्रपति का जो राष्ट्रीय आपातकाल है ये प्रभावी रह सकता है। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी। और नेक्स्ट है आपके सामने कि संविधान के कितने प्रकार के आपात, संविधान में कितने प्रकार के आपातकालों का प्रावधान है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन प्रकार के, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा, तीन प्रकार के, ठीक है। अगला है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद ने संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्रदान की है? इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। नेक्स्ट, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मोटिवेशन हो जाए, जो होना था सो हो गया, अब जो होगा वो डेफिनेटली अच्छा ही होगा। कहने का मतलब है अगर आपको पहले ही सफलता नहीं मिली, मतलब अगर आपने इसके पहले यूपीपी का एग्जाम दे दिया और अगर उसमें आप सफल नहीं हुए ना, तो चिंता मत कर मेरे बड़े भाई, चिंता मत कर, क्योंकि जो होना था सो हो गया है, लेकिन अब हम जो करेंगे वो डेफिनेटली अच्छा ही होगा। कहने का मतलब है अगर आप पूरी जान के साथ लगे रहेंगे तो आने वाले दिनों में निश्चित रूप से आप खाकी वर्दीधारी हो जाएंगे मेरे भाई। अब आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है कि भारत के संविधान के अनुसार राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या के लिए विहित सीमा कितनी है? इसका आंसर आपको बताना है। तिरसठ नंबर का बता दो, परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पाँच सौ। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है ये किसमें निहित होती है? इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर हो जाएगा राष्ट्रपति में निहित होती है मेरे भाई। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल है क्या, बता दीजिए इसका कौन कौन शामिल होते हैं, किस कौन कौन से सदस्य शामिल होते हैं, ठीक है। पानी वानी पी लो मेरे भाई, पानी वानी पी लो, मैंने तो दो तीन ग्लास पानी पी चुका हूँ उतने देर में, ठीक है, और लगता है कि अभी दो तीन ग्लास पी भी लूँगा।
अगर मैं पानी ना पीता ना तो गला बैठ जाता, तो क्लास भी नहीं ले पाता। तो देखो उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल है आपसे ये कहा गया। इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, हो जाएगा राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका आंसर आपको बताना है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है। थोड़ा सा इसमें अब देखो राज्यसभा में मेरे भाई कहा गया है, ठीक है, इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यसभा अगर आपसे कहा जाता है तो याद रखना कितने सदस्य को, सही आंसर हो जाएगा आपका राष्ट्रपति जो है ये कितने सदस्य को, यहाँ पर बारह होगा, राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत करता है, ठीक है। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने मेरे भाई कि भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है। भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है, इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही मेरे भाई, क्या हो जाएगा, राज्यसभा कहा जाता है। ऊपरी संसद को क्या कहा जाता है, ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है, राज्यसभा कहा जाता है। ए बी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है ये कौन करता है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन करते हैं। भैया प्रधानमंत्री की नियुक्ति कहा गया ना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो कौन करते हैं, कौन करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। अगला है कि यदि प्रधानमंत्री या कोई अन्य मंत्री सदन का सदस्य नहीं है तो उसे उस पद पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंदर संसद का सदस्य बनना आवश्यक है। इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का हो जाएगा छः माह तक, ठीक है। इसके पहले भी क्वेश्चन आ चुका है इसलिए मैंने इसको फास्ट करवा दिया, ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, इसका आंसर आप सबको बताना है। मंत्रिपरिषद जो है ये सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, फटाफट आंसर दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्तर। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा लोकसभा के प्रति। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, लोकसभा के प्रति, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या हो सकती है कितनी, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है, अधिकतम कितनी हो सकती है, वो हो सकती है पाँच सौ बावन, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। राज्यसभा की अगर बात की जाती है मेरे भाई तो याद रखना राज्यसभा की कितनी हो सकती है, तो दो सौ बासठ हो सकती है अधिकतम संख्या, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी, सॉरी दिमाग घूम गया बड़े भाई, देखो दो सौ बासठ नहीं ढाई सौ होगा, ठीक है, ढाई सौ। देखो यहाँ पर मैं समझा दूँ एक बार, थोड़ा सा इसमें मिस्टेक हो गई है, बहुत देर से क्लास ले रहे हैं ना तो दिमाग थोड़ा डिस्ट्रेस होता रहता है मेरे भाई। देखो अगर लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कहा जाएगा तो आप कहेंगे पाँच सौ बावन, अगर राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कहा जाता है तो आप कहेंगे ढाई सौ यानी कि दो सौ पचास, ठीक है। ये दोनों याद रखना मेरे भाई, इसमें गलती हो गई थी, माफ़ कर देना, अभी पता नहीं क्या हो रहा है। चलिए अगला है कि किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है, इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है, लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन बी आपका सही होगा। केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया, इंपॉर्टेंट बहुत है, फटाफट आंसर दे दीजिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर। केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है, महान्यायवादी, आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन कौन चलाता है, संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन जो है कौन चलाता है, क्वेश्चन आपसे कहा गया है।
इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रशासक जो है ये संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासक चलाता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, इसका आंसर आप सब बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मित्र, फटाफट आंसर दे दीजिए। लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ ना, लगता है कि लग, कर, अगर लगता है तो कर दो भाई, अगर लगता है कि मैं कुछ नहीं फालतू में बकबका रहा हूँ तो ना करो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पेट में दर्द होने लगे हैं इतनी देर बैठे बैठे, मेरी बैक कवर जो होती है ना गैस, जो कमर होती है वो भी मेरी दर्द होने लगी है, फिर भी मैं पूरी क्लास लेकर ही रहूँगा। अभी इसमें आपका 24 क्वेश्चन इधर है, अभी 124 क्वेश्चन बाकी बचे हैं 500 पूरे होने में, ठीक है, फिर भी मैं पूरे कंप्लीट करवा दूंगा। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे मेरे भाई? राजेंद्र प्रसाद थे। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला कि स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर। फटाफट आंसर दे दीजिए मेरे भाई। ओ सेवेंटी सेवन सही आंसर हो जाएगा Chakravarti Rajagopalachari, option number A आपका सही हो जाएगा। अगला है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। मेरे भैया लाइक कर दो, अगर लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ तो कर दो। अठहत्तर का सही हो जाएगा Pandit Jawaharlal Nehru, option number A आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है आपके सामने कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा तथा राज्यसभा में मनोनीत किए जाने वाले सदस्यों की क्रम संख्या। देखो थोड़ा सा इसमें गाइस मतलब रिपीट क्वेश्चन आ गए हैं और इसका कारण है कि जो उस बुक में था वही इस बुक में भी कुछ मिल गए हैं, तो इससे कोई मतलब नहीं है। दोबारा पढ़ लोगे तो कोई रिएक्शन नहीं कर जाएगा कि इसमें रिएक्शन करेगा तो कोई दूसरी अपक्रिया बन जाएगी अम्ल क्षार लवण से, कुछ मतलब ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पढ़ने की कोशिश करना मेरे भाई। देखो लोक राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में जो सदस्यों की संख्या होती है वो कितनी होती है भैया? दो होती है। राज्यसभा में कितने मनोनीत किए जाते हैं तो बारह मनोनीत किए जाते हैं, ठीक है। तो दो और बारह, सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि लोकसभा एवं राज्यसभा के दो अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होना चाहिए? इसका आंसर आप सबको बताना है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अधिकतम छः माह का अंतर होना चाहिए भैया, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? इसका आंसर हो जाएगा आपका राज्यपाल। ये गाइस मैंने पहले मतलब एक बार मैंने बता दिया है तो इसलिए मैं फास्ट करवा रहा हूँ, ठीक है। अगला है कि संविधान के अनुसार विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? जब विधानसभा के सदस्यों की संख्या की बात की जाएगी तो याद रखना इसका सही आंसर हो जाएगा विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है भैया, वो हो सकती है आपका, हो सकती है आपका पाँच सौ। ए आंसर आपका सही होगा। अगला कि वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्यों में विधान परिषद विद्यमान है, ये बता दो आप, बता दो फटाफट, बता दो फटाफट, बता दो फटाफट। छः है भैया, ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला कि राज्य का मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, इसका आंसर आप सबको बताना है। निश्चिंत रहिए, वर्दी आपको दिलाकर रहेंगे, पूरी जान लगा रहे हैं आपके लिए, जान चली जाए पर आपको वर्दी दिलाकर ही रहेंगे, ठीक है। चौरासी का यहाँ पर देखो, राज्य का मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है मेरे भाई? विधानसभा के प्रति। ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि विधानसभा के वर्ष में कम से कम कितने अधिवेशन होने अनिवार्य है? विधानसभा के वर्ष में कम से कम कितने अधिवेशन होने अनिवार्य है, ये कहा गया है। फटाफट आंसर दे दीजिए क्वेश्चन नंबर पचासी।
इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कम से कम दो बार अधिवेशन होने अनिवार्य है। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई आपका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने कि किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? विधानसभा सदस्यों की संख्या किस राज्य में सबसे अधिक है? और ये गाइस सबसे अधिक उस राज्य में होगी जहां पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी। कहने का मतलब है अपने उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला कि जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? अब है नहीं, ठीक है, ये गाइस सब वापस कर लिया गया। सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 370 के अंतर्गत। अगला कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? और ये गाइस बता दीजिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 88, फटाफट आंसर दे दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई। इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति। और अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत का उच्चतम न्यायालय कहाँ अवस्थित है? गाइस वही रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं ना, तो नई दिल्ली आपका सही हो जाएगा। अगला है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या जो है मेरे भाई वो हो जाएगी, अगर मुख्य न्यायाधीश को छोड़ दिया जाएगा तो तैंतीस माना जाएगा, ठीक है, यहाँ पर अभी इकतीस नहीं तैंतीस होगा। अगला है आपके सामने कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो है कौन करता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति। नेक्स्ट है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल जो है कितने वर्ष का होता है? उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? कितने वर्ष का होता है? जब तक कि उनकी उम्र पैंसठ वर्ष पूरी ना हो जाए। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, उनकी उम्र पैंसठ वर्ष पूरी होने तक। अगला कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? वो थे Hiralal G Kania. Option number C आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है आपके सामने कि वर्तमान में भारत में उच्चतम न्यायालय की कुल संख्या कितनी है भैया? हो जाएगी पच्चीस, ठीक है। अगला आपके सामने है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई, इसका जो वो हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति, ठीक है। ये गाइस आपका मैं रिपीट करवा रहा हूँ, इसके लिए गाइस आप समझो, इसका कारण ये है कि आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इसलिए रिपीट करवा रहे हैं ताकि गाइस आपको ये याद हो जाए, ठीक है, बार बार दोबारा आपको ना देखने पड़े। तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के कार्यकाल जो सीमा है गाइस कितनी वर्ष की होती है? तो देखो उच्च न्यायालय की अगर आपसे बात की जाएगी तो याद रखना मेरे भाई, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कि जब तक उनकी उम्र बासठ वर्ष पूरी ना हो जाए, यानी कि बासठ वर्ष पूरी होने तक, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय की अधिकारिता सबसे अधिक क्षेत्रों में है? सही आंसर हो जाएगा गुवाहाटी, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस उच्च न्यायालय में सबसे अधिक जनसंख्या सबसे अधिक संख्या में न्यायाधीश कार्यरत हैं? तो देखो किस उच्च न्यायालय में सबसे अधिक संख्या में कार्यरत न्यायाधीश हैं तो हो जाएगा इलाहाबाद उच्च न्यायालय में, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार प्राप्त है? इसका आंसर आप सबको बताना क्या हो जाएगा।
इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 99 का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि अनुच्छेद 143 बिल्कुल सही होगा। अगला है आपके सामने कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी है? राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी है? राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी है? तीन वर्ष है, ऑप्शन डी। देखो यहाँ पर मैंने 400 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए, बाकी बचे 100 क्वेश्चन, आइए उसको भी कवर कर लेते हैं। आपके सामने उत्तरमाला है, ठीक है। और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? देखो मैं आप सबको बता दूँ कि गाइस जितने भी आपके 400 मैंने कंप्लीट किए हैं, ठीक है, और लगभग वही बार बार रिपीट हो रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जब क्वेश्चन ज़्यादा बन ही नहीं सकते, मैं जितनी प्रकार से बन सकते थे हर संभव मैंने क्वेश्चन बना दिए हैं। गाइस जिस प्रकार आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं हर प्रकार मैंने कोशिश कर ली है, ठीक है, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई भैया? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है कि संविधान सभा के अस्थायी रूप में किसे नियुक्त किया गया, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में टेम्पोररी चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया? क्वेश्चन नंबर टू हो जाएगा आपका, हो जाएगा doctor Sachchidanand Sinha, option B आपका सही होगा। प्रारूप समिति कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखो गाइस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे हैं, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। भीमराव अंबेडकर से सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाए गए? संविधान के अस्थायी मेरे भाई कहा गया अस्थायी, ठीक है, अस्थायी तो वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अगर अस्थायी कहा जाएगा तो याद रखना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला आपके सामने है कि संविधान सभा के अंतिम, संविधान सभा के अंतिम रूप से संविधान को कब पारित कर दिया गया? पारित मेरे भाई कहा गया, आप बता दो। मैंने आपको बताया था कि अगर लागू करने की बात की जाएगी तो 26 जनवरी 1950, लेकिन पारित करने की बात की जाएगी तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। अगला है कि संविधान सभा किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? अब देखो भैया कहा क्या गया किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? सही आंसर हो जाएगा, हो जाएगा 26 जनवरी 1950, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत कब गणतंत्र बना? इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई वो हो जाएगा कब गणतंत्र बना, 26 जनवरी 1950, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी गई है? देखो मैंने आपको बताया गाइस कि आपके रिपीटेड क्वेश्चन करवा रहे हैं, मतलब ये गाइस आपका रिवीजन हम करवा रहे हैं, ठीक है। इसका आंसर आप सबको बताना है क्या हो जाएगा। भारत, भारतीय संविधान के किस भाग को इसकी आत्मा कहा गया? इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रस्तावना, ऑप्शन नंबर सी जो दिया गया है यहाँ पर आपको बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। गाइस आपका मैं रिपीट करवा रहा हूँ इसलिए ताकि आप रिवीजन कर सको, ठीक है। तो आप हर एक क्वेश्चन का आंसर अब तो दे दिया करो जल्दी जल्दी, जितनी जल्दी आंसर दे दोगे उतनी जल्दी मैं आगे बढ़ जाऊंगा भैया। अगला है कि संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया? बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। बीच बीच में मैंने गाइस आपके वही क्वेश्चन लिए हैं, लेकिन एक लगातार नहीं लिए हैं, ठीक है, बदल दिए हैं बिल्कुल। देखो संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया, आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया है। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई वो हो जाएगा 24 जनवरी 1950। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? इसका आंसर आपको बताना है, नंबर ऑफ फंडामेंटल राइट्स कितनी है। क्वेश्चन नंबर टेन, वो हो जाएगा मेरे भाई आपका, वो हो जाएगा छः है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी छः। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका आंसर आपको बताना है कि संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया। इसका आंसर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही मैंने रिपीटेड करवाए हैं, ठीक है गाइस। मैंने टाइप करवाया है, इसीलिए मैंने टाइप करवाया है कि ताकि आप दोबारा उसे रिवीजन कर सको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को रिवीजन कर सको। बार बार जो गाइस आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं वो मत पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो तो आपको पढ़ना जरूरी है। देखो संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा हटाया गया मेरे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का। जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला कि मूल अधिकारों का रक्षक किसे कहा जाता है? मूल अधिकारों का रक्षक मेरे भाई, मूल अधिकारों का रक्षक किसे कहा जाता है? वो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को, अ व ब दोनों, यानी option number A and B दोनों। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया है। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई वह हो जाएगा अनुच्छेद 21 ए के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित होती है? मेरे भाई क्लास अच्छी लग रही है तो लाइक कर दो और, और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना कि हमारी मेहनत आपको कैसी लगी, ठीक है। लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है आपसे ये कहा गया। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई क्वेश्चन नंबर 14 का, जो भी मित्र बताने के राज्य के नीति निर्देशक तत्व में बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला कि संविधान के अनुच्छेद 40 जो है राज्य को नीति निर्देश, निर्देश देता है कि वह, वह क्या करे मेरे भाई, वह ग्राम पंचायतों का संगठन करे। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। और मैं इसलिए रिपीट भी करवा रहा हूँ और जो रिपीट नहीं हुए क्वेश्चन आप देख लीजिएगा। अगला है कि संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई, इसका आंसर आप सबको बताना है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रूस से। ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने संविधान में मूल कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी, कर्तव्य की संख्या कितनी कही गई मेरे भाई, फंडामेंटल राइट्स, वो हो जाएगा आपका ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला है कि संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर शामिल किया गया, इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एटीन का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि स्वर्ण सिंह समिति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संघ की शक्ति जो है किसमें निहित होती है, इसका आंसर आप सब बता दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। परफेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति में, जो भी मित्र यहाँ पर बता रही हूँ ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होते हैं, यहाँ पर आप चारों ऑप्शन देखो, इसके बाद आंसर दो फटाफट, गलती नहीं करने का। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य एवं राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य जो हैं राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होते हैं। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि जो है कितनी होती है, इसका आंसर आप सबको बताना है मेरे भाई, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बता दीजिए, एक बार पढ़ तो लिए हैं अब तो बता दो फटाफट। हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी पाँच वर्ष। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है, भैया अनुपातिक प्रतिनिधित्व विधि भी अपनाई जाएगी, एकल संक्रमणीय विधि भी अपनाई जाती है, अप्रत्यक्ष मतदान भी अपनाया जाता है। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको ऑप्शन डी, ये सभी जो भी मतलब बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी ये सभी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति, अनकॉन्टेस्टेड प्रेसिडेंट जो थे वो कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला कि राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप जो है ये संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। एक बार पढ़े हो बता दो फटाफट। संसद के किसी भी सदन द्वारा, चाहे मतलब लोकसभा हो या राज्यसभा, किसी भी सदन द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप लगाया जा सकता है, ठीक है, इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट। सही आंसर क्या हो जाएगा आपको ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर दे दो मेरे भैया। इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति जो होती है, यानी कि executive power of the union जो है किसमें निहित होता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। Question number forty six, twenty six सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति में। ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन शामिल होते हैं? इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। देखो उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन शामिल होते हैं? राज्यसभा एवं लोकसभा के सदस्य। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि राज्य राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? इंपॉर्टेंट बहुत है, इसलिए बार बार मैंने क्वेश्चंस लिए हैं। सही आंसर हो जाएगा आपका मेरे भाई वो हो जाएगा बारह। ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। राष्ट्र जो भारतीय संसद है, यानी कि जो भारतीय संसद पार्लियामेंट है, इसके ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? इसके ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? यह क्वेश्चन कहा गया है, फटाफट आंसर दे दीजिए। सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का, जो भी मतलब बताने के राज्यसभा कहा जाता है बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, यानी पीएम की जो अपॉइंटमेंट है गाइस ये कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने दोबारा लिया है, ठीक है, आप हर एक क्वेश्चन को देखिए मेरे भाई। अगला है आपके सामने, यदि प्रधानमंत्री या कोई अन्य मंत्री सदन का सदस्य नहीं है तो उसे उस पद पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंदर किसी भी संसद का सदस्य बनना आवश्यक है? सही आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि छह माह के अंदर ही बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला कि मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? मंत्री परिषद, मंत्री परिषद जो है मेरे भाई वो सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? वो होता है लोकसभा के प्रति। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? देखो मेरे भाई लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है, ये क्वेश्चन कहा गया, इंपॉर्टेंट बहुत है मेरे भाई, इसमें गलती नहीं करने का, ठीक है। देखो लोकसभा की अगर कहा जाएगा तो याद रखना पाँच सौ बावन, राज्यसभा की कहा जाएगा तो मेरे भाई वो हो जाएगा ढाई सौ यानी दो सौ, पचास, ठीक है। इसमें तभी थोड़ी देर पहले मैंने गलती कर दी थी, वो पता नहीं क्या हो गया था, दिमाग डिस्टर्ब हो गया था। अगला है कि राज्यसभा की अधिकतम संख्या, मेरे भाई वही क्वेश्चन का आ गया, मैंने अभी आपको बताया राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, ढाई सौ यानी कि दो सौ पचास। अगला है कि किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है, सही आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है, इसका आंसर आप सबको बताना है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट आंसर दे दीजिए, फर्स्ट लॉ ऑफिसर जो है कौन होते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। तो जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि महान्यायवादी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन कौन चलाता है, यूनियन टेरिटरीज जो है कौन चलाता है, ये आप, आपसे पूछा गया। फटाफट आंसर दे दीजिए सभी मित्र। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा जो नियुक्त प्रशासक होता है वह संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन चलाता है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, इसका आंसर आप सबको बताना है। देखो रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, इसको आप लेकर के चिंता बिल्कुल भी ना करो। जब क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा बढ़ नहीं सकती तो मैं कहाँ से बना सकता हूँ। हाँ ये है कि थोड़ा इसका लैंग्वेज चेंज कर सकता हूँ, मैंने हर संभव कोशिश की लैंग्वेज चेंज करने की, लैंग्वेज मैंने चेंज कर दिया, लेकिन जब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो मैंने सोचा उसका रिपीटेड भी करवा दूंगा, इस आपको वही रिपीट हो जाएंगे। देखो मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं भले ही, लेकिन देख लो मैंने इसके टाइप बिल्कुल अलग कर दिए। यहाँ पर देख लो गाइस, मैंने इसकी टाइपिंग बिल्कुल अलग कर दी है, मुझे मेहनत दोबारा पड़ी है। आप मत समझना कि मैंने वही क्वेश्चन ले ली, क्वेश्चन भले ही वही है, लेकिन गाइस मैंने मेहनत दोबारा की है। देख लो ये गाइस मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया जो इंपॉर्टेंट बात की गई, बीच बीच में मैंने इंग्लिश में भी लिख दिया है, ठीक है। देखो भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे भैया, वो थे doctor Rajendra Prasad, option B आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, ए आंसर आपका सही होगा। अगला है कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा तथा राज्यसभा में मनोनीत किए जाने वाले सदस्यों की संख्या, लोकसभा में जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो कितने किए जाते हैं भैया, बिल्कुल सही है आपका सही आंसर हो जाएगा दो और राज्यसभा में बारह। अगला है कि लोकसभा एवं राज्यसभा के दोनों अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतर होना चाहिए, कितने समय का अंतर होना चाहिए, छह माह का होना चाहिए। अब गाइस आप आंसर दो ना दो, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, मैं रिपीट करवा रहा हूँ, अब मैं बहुत तेजी से चल रहा हूँ ताकि आपका रिविजन हो जाए। अगला कि राज्य राज्य की कार्यपालिका का जो प्रमुख होता है कौन होता है, इसका आंसर आप सबको बताना है। राज्यपाल की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है, देखते चलिए बस, ठीक है, कौन होता है भैया, राज्यपाल होता है। अगला है कि संविधान के अनुसार विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होनी चाहिए, अधिकतम संख्या विधानसभा के सदस्यों की कितनी होनी चाहिए, पाँच सौ होनी चाहिए। अगला कि वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्यों में विधान परिषदें हैं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि छः, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है राज्य का मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, राज्य का मंत्रिमंडल कहा गया ना, मंत्रिमंडल अगर आपसे कहा जाता है तो याद रखना विधानसभा के प्रति। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, विधानसभा के प्रति। नेक्स्ट है आपके सामने विधानसभा का वर्ष कम से कम कितने अधिवेशन के बीच होना अनिवार्य है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का जो भी मित्र बता रहे हैं कि कम से कम दो, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ए आंसर। अगला कि किसी राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सबसे अधिक
किस राज्य में विधानसभा सदस्य की सबसे संख्या जो सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन जो आपका सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आपके सामने कि जम्मू कश्मीर राज्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद 370। अगला है कि भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? वो किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है भैया? क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का वो हो जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत का उच्चतम न्यायालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर आप सबको बताना है। मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। रिपीटेड क्वेश्चन है आपके। सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा नई दिल्ली में। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रिवीजन सारे क्वेश्चन आपके हुए जा रहे हैं, ठीक है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन का आंसर दे दीजिए। चौंतीस है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। देख लो यहाँ पर, अगर गाइस यहाँ पर मुख्य न्यायाधीश को छोड़ दिया जाएगा तो तैंतीस, ठीक है, ऑप्शन सी। देखो इसके पहले जो बुक से मैंने क्वेश्चन लिए थे उसमें इकतीस ऑप्शन दिया गया था, तो मैंने आप सबको बताया था कि अगर मुख्य न्यायाधीश को छोड़ दिया जाएगा तो तैंतीस, अगर उनको जोड़ लिया जाएगा तो चौंतीस, ठीक है। और यहाँ पर देख लो मैंने इसमें जब मैंने गाइस टाइप किया, वो मैंने बुक से लिया था और ये मैंने टाइप किया क्वेश्चन, तो जब मैंने टाइप किया तो मैंने यहाँ पर चौंतीस ऑप्शन में दे दिया, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, ये आपसे कहा गया। फटाफट आंसर दे दीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू कौन करता है भैया? राष्ट्रपति करते हैं। अगला है कि फिफ्टी थ्री कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है, इसका आंसर आप सबको बताना है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल पैंसठ वर्ष की आयु पूरी होने तक, मतलब जब वो पैंसठ वर्ष की आयु पूरी हो जाएंगे तो उनका गाइस जो उच्चतम न्यायालय का कार्यकाल है वो खत्म हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे, इसका आंसर आप सबको बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Fifty four Hiralal ji Kania, option number C आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालय की कुल संख्या कितनी है, इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, देखते चलिए देखते चलिए बस, ठीक है। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स का, वो भी बता रहे हैं कि राष्ट्रपति करते हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के कार्यकाल की जो सीमा है कितने वर्ष की होती है? जब उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के कार्यकाल की सीमा की बात की जाएगी तो बासठ वर्ष की पूरी होने तक। अगला कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो न्यायालय की जो अधिकारिता है ये सबसे अधिक क्षेत्रों पर है, ये बता दीजिए कहाँ पर, किस उच्च न्यायालय की, ठीक है। तो इसका आंसर आप सबका बताना है। गुवाहाटी के ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीश की सबसे अधिक संख्या है, वो हो जाएगा इलाहाबाद में। अगला आपके सामने है कि संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय के से परामर्श मांगने का अधिकार है, किस अनुच्छेद के द्वारा? साठ नंबर अनुच्छेद 143 के अंतर्गत ऑप्शन सी आपका सही होगा। किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना उच्च न्यायालय है, इसका आंसर आप सबको बताना है।
इसका तो है नहीं, लक्षद्वीप का भी नहीं है और दमनद्वीप का भी नहीं है, पुडुचेरी का भी नहीं, मतलब कोई नहीं, किसी का भी नहीं है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा मेरे भाई, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा किन स्थितियों में कर सकता है? युद्ध में, बाह्य आक्रमण में, सशस्त्र विद्रोह, इन तीनों स्थितियों में ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है कि भारत में अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है? कितनी बार की जा चुकी है? तीन बार। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री का जो भी मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि भारत में राष्ट्रपति जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है, ये आपसे पूछा गया। फटाफट आंसर दे दीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई, यहाँ पर जो भी बता रहे हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आंसर दीजिए। पैंसठ, हाँ पैंसठ है, पैंसठ बिल्कुल मेरे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। नेक्स्ट है आपके सामने इसका आंसर आपको बताना है कि राज्य में राष्ट्रपति की अधिकतम अवधि कितनी है? राज्य में राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि कितनी है? वो हो जाएगी आपकी ऑप्शन नंबर डी तीन वर्ष। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी तीन वर्ष है मेरे भाई, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर देश में वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? इसका आंसर आप सबको बताना है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन, सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 360 के अंतर्गत। नेक्स्ट है आपके सामने संसद द्वारा अनुमोदन के बाद किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन यानी प्रेसिडेंट्स रूल एक बार में कितने समय तक के लिए लागू किया जा सकता है? छह माह के लिए लागू किया जा सकता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है आपके सामने कि राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की स्थिति में कितने दिनों के अंदर उसकी संसद से स्वीकृति आवश्यक है? इसका आंसर आप सब प्यारे भाई बहन बताएंगे। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो भी मित्र बता रहे हैं कि साठ दिन यानी कि लगभग दो माह तक, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है आपके सामने इसका आंसर आपको बताना है कि दल बदल से संबंधित कानून का उल्लेख किस अनुसूची में है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई वह हो जाएगा दसवीं अनुसूची में, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। संविधान सभा द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बाईस भाषाओं को, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है किससे, ये आपको बताना है। इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है किससे संबंधित है भैया? पंचायती राज से, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वित्तीय आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ अस्सी ए, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है, यानी कि एक्स ऑफिस चेयरमैन जो चेयरमैन होता है वो कौन होता है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन तो कौन होता है, ये आपसे कहा गया है ना। हम्म, कौन होता है, कौन होता है?
हाँ बिल्कुल सही है, सही आंसर हो जाएगा आपका प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत में प्रथम योजना आयोग का गठन जो है कब किया गया था? पचहत्तर नंबर फटाफट आंसर दे दीजिए। पच्चीस और बचे हैं, पच्चीस में गाइस कवर कर लूँ, फटाफट आंसर दे दीजिए बड़े भाई। देखो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि भारत में प्रथम योजना आयोग का गठन जो है ये कब किया गया, इसका सही आंसर हो जाएगा ना, वो क्या हो जाएगा, हो जाएगा पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपके सामने कि राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की स्थापना कब की गई? सही आंसर हो जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स नंबर का, जो भी मित्र यहाँ पर <clears throat> बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का यहाँ पर कि उन्नीस सौ बावन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भाषाएँ के आधार पर गठित भारत का पहला राज्य कौन है? आंध्र प्रदेश है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है, और नेक्स्ट नहीं, यहाँ पर आप देख लो, थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन अपनी किस्मत खुद हम लिख देंगे, समझ गए ना? अरे भैया समझने के समय नहीं है अब, ठीक है, वक्त को समझो या वक्त आपको समझा देगा, समझ गए ना? मैं सारे क्वेश्चंस रिपीट करवा रहा हूँ, सारे क्वेश्चंस आपके रिवीजन करवा रहा हूँ ताकि आप दोबारा ना पढ़ो। मैं आपके लिए पूरी जी जान लगा दूंगा, हमारा गला भले ही बैठ जाए, हमारी तबीयत बिल्कुल सही ना रहे, मुझे कोई फर्क नहीं है, बट आपको सारे क्वेश्चन याद होने चाहिए, इसीलिए मैंने मैराथन क्लास ली है, ठीक है। अगला कि बलवंत राय मेहता समिति का गठन जो है ये किया गया था, बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया था, अठहत्तर नंबर, फटाफट। पंचायती राज व्यवस्था से ए आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि सबसे पहले भारत में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया, वो कहाँ से शुरू किया गया? उन्यासी नंबर, सही आंसर हो जाएगा नागौर राजस्थान से, ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। अगला कि स्वतंत्र भारत के प्रथम निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा सुकुमार सेन, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला कि पहले वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, इसके अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एटी वन का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि केसी नियोगी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ए आंसर। अगला कि पंचायतों के चुनाव हेतु निर्णय लेने का अधिकार किसे प्राप्त है? राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एटी टू का, जो भी मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि चुनाव आयोग को बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि सरकारिया आयोग का संबंध किससे है? परफेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा केंद्र राज्य संबंधों से, ए आंसर आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला है कि संसद द्वारा देश में सूचना पाने का अधिकार संबंधी विधेयक कब पारित किया गया? Question number eighty four, perfect answer हो जाएगा मेरे भाई, यहाँ पर हो जाएगा जून 2005 में, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि राष्ट्र, एक मिनट से छूटा कर लें, ठीक है, राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है?
ये गाइस अब रिपीटेड नहीं है, ठीक है, अब आपको बताना है, ये मैंने रिवीजन करवा दी, अब आपका फिर से सीरियल बाय सीरियल क्वेश्चन चलने लगा है। चार सौ छियासी नंबर एक क्वेश्चन है। थक गए मेरे भाई, थक गए हैं बहुत ज़्यादा, चलिए कोई बात नहीं, चौदह पंद्रह क्वेश्चन और बचे हैं। देखो इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा संघ एवं समवर्ती सूची, ठीक है। इसका एक्सप्लेन देख लो पहले यहाँ पर। अध्यादेश ऐसे कानून हैं जिन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रख्यापित किया जाता है, उन्हें हम कहते हैं अध्यादेश, ठीक है, जिसका संसद के अधिनियम के सम, संसद के अधिनियम पर समान प्रभाव होगा, ठीक है मेरे भाई। अब यहाँ पर आप देख लीजिएगा पूरा, मैं पूरा बताऊंगा, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इसका आंसर आपको बताना है। राष्ट्रपति की सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता, इसका आंसर आप सबको बताना है। राष्ट्रपति की सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता, 87 राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा राज्य सूची पर। ए आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखो यहाँ पर आप इसका एक्सप्लेन देख लो, और मैं आपको बता दूं कि इसका एक्सप्लेन आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिए, ठीक है, मैंने लिख दिया है बस। अगला आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है, इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 88, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई वह हो जाएगा उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को हस्तगत करने का अधिकार भारत के राष्ट्रपति को नहीं है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर डी। अब देख लो यहाँ पर गाइस किस उनको कौन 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 राष्ट्रपति के जो अधिकार हैं कौन कौन से हैं, ये आप यहाँ पर देख लो, सारे के सारे आठ अधिकार मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं मेरे भाई, सारे के सारे आप देख लो, ठीक है। मैं एक बार देख बता देता हूँ, ठीक है। देखो राष्ट्रपति के अधिकार निम्नलिखित हैं, जैसे कार्यपालिका अधिकार जिन्हें वह प्रत्यक्ष या अपने अधीनस्थों द्वारा प्रयुक्त कर सकता है, ये इनका पहला अधिकार हो गया। दूसरा राष्ट्रपति का अधिकार राष्ट्र के उच्च पदस्थ अधिकारियों की स्थापना, जैसे उच्चतम या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अथवा राज्यपाल की जो नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति तो करते हैं, और सशस्त्र सेनाओं का कमांडर और मृत्युदंड आदि की क्षमा करने का अधिकार, और राजदूतों की स्थापना, लोकसभा को भंग करने का अधिकार, अध्यादेश को जारी करने का अधिकार, आपातकालीन का अधिकार, ये सारे के सारे अधिकार किसके हैं तो राष्ट्रपति के हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो राज्य सूची का अधिकार है ये गाइस जो है यहाँ पर आप देख लो, मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर देख लो, जैसे उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को हस्तगत करने का अधिकार, अधिकार कहा जाए तो राष्ट्रपति का अधिकार नहीं है। अगला है कि किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को, थोड़ा सा मैं पहले बड़ा कर लूँ, किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसकी प्राप्त है, किसे प्राप्त है बता दो। किसी को अगर मृत्युदंड दिया जाता है और अगर उसे राष्ट्रपति क्षमा कर देते हैं तो उसे मृत्युदंड नहीं दिया जाएगा। कहने का मतलब केवल और केवल राष्ट्रपति को। सी आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख लो, सुप्रीम कोर्ट से फांसी की सजा मिलने के बाद कोई भी शख्स, विदेशी नागरिक भी, कोई भी शख्स चाहे अपने यहाँ का हो या विदेशी नागरिक हो, अपराधी के संबंध में राष्ट्रपति के दफ्तर या कार्य मंत्रालय, गृह मंत्रालय को दया याचिका भेज सकता है। संबंधित राज्य के राज्यपाल को भी दया याचिका भेजी जा सकती है। राज्यपाल अपने पास आने वाली दया याचिकाओं को गृह मंत्रालय को भेज देते हैं, जिससे जो राष्ट्रपति होते हैं अगर वो चाहें तो उसको क्षमा याचना कर सकते हैं। अगला है आपके सामने, इसका आंसर आप सबको बताना है मेरे भाई। क्वेश्चन क्या कह रहा है कह रहा है कि जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे क्या करे, अस्वीकार कर सकता है, पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, संशोधित कर सकता है, अपने आसपास अनिश्चित काल तक नहीं रह सकता। बता दीजिए क्वेश्चन नंबर नब्बे, चार सौ नब्बे नंबर है, बता दो। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई क्वेश्चन नंबर नब्बे का? सो भी यहाँ पर बता रहे हैं, जो भी हमारे प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप इसका एक्सप्लेन देख लो और बहुत ज़्यादा करेंगे टाइम बहुत ज़्यादा हो जाता है मेरे भाई। ठीक है, राष्ट्र, भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति है? ये आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख सकते हो आई ए एस उन्नीस सौ इक्यानवे में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर मेरे भाई निलंबित निषेध, पूर्ण निषेध और पॉकेट निषेध, ये तीनों की तीनों वीटो शक्ति जो है ये भारत के राष्ट्रपति के पास है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। ये गाइस आप देख लो, एक्सप्लेन इसका देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट या वीडियो को पॉज करके आप पूरा इसका चेक कर सकते हैं। अगला है कि राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? ये आपका जेपीएससी ने झारखंड पीएससी 2013 में क्वेश्चन आया हुआ था। फटाफट दे दीजिए क्वेश्चन नंबर 92। सही आंसर हो जाएगा छः सप्ताह। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई? ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ए आंसर छः सप्ताह। ठीक है, ये देख लो आप, इसका एक्सप्लेन देख लो। अगला है कि राष्ट्रपति <clears throat> किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? जो राष्ट्रपति है किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में। सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। अगला आपके सामने कि युद्ध अथवा भारत पर आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर सकता है? इसका आंसर आप सबको बताना है 94। जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लो गाइस। ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत जो आपातकाल की घोषणा की जाती है वो यही हो जाएगा। अगला है आपके सामने, इसका आंसर आप सबको बताना है, राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? इसका जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 95 का, जो भी मित्र बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ए आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है, इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है? इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन नंबर 96 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? परफेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 123 के अंतर्गत मेरे भाई, अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। यहाँ पर मैं इसका एक्सप्लेन कर दूंगा, फिर आगे बढ़ूंगा। देखो, भारतीय संविधान अनुच्छेद 123 यानी आर्टिकल 123 संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने के राष्ट्रपति की शक्ति है, उस समय को छोड़कर जब संसद के दोनों सदन सत्र में है। यदि किसी समय राष्ट्रपति का यह समाधान हो जाता है तो ऐसी परिस्थिति में विद्यमान है कि जिनके कारण तुरंत कार्रवाई करना उसके लिए आवश्यक हो गया हो। ठीक है, ये सारी आप देख लीजिएगा मेरे भाई, मैं बहुत ज़्यादा करूँगा, टाइम ऐसे ही वेस्ट हो गया है इतना।
तो यहाँ पर अगला है कि राष्ट्रपति अपने क्षमादान शक्ति का प्रयोग निम्न में से किस प्रकार के दंड के मामले में कर सकता है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 97 राइट आंसर हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर, वो हो जाएगा सैनिक अदालत द्वारा दिए गए दंड, इसमें भी कर सकते हैं, मृत्युदंड में तो कर ही सकते हैं। ऐसे मामले में दिए गए दंड पर जो संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकारी के अंतर्गत हो, ये भी कर सकते हैं। कहने का मतलब है ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसका एक्सप्लेन देख लो यहाँ पर, ठीक है। स्क्रीन शॉट ले लिया करो एक्सप्लेन वाला, फिर बाद में पढ़ लिया करना। अगला है क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लोकसभा निम्न निम्नलिखित में से किसके द्वारा भंग की जा सकती है? लोकसभा जो है किसके द्वारा भंग की जा सकती है? 98 करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 98 का जो भी बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री के परामर्श की ओर से राष्ट्रपति द्वारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। या भी आप देख लो इसका जो गाइस एक्सप्लेन है वो भी आप देख लो, ठीक है। अगला है कि ये आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आईएएस में पूछा गया है। क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था वह था, बता दें इसको सही आंसर क्या हो जाएगा। आईएएस 1993 में क्वेश्चन पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ये सारे सारे देख लो गाइस आप इसके। अगला है ये आपका गाइस बता दीजिए सही आंसर क्या हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 74 करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे भाई मैंने आपको बताया, आप सबके लिए गाइस मैंने 500 क्वेश्चंस लेकर आए थे। देखो एक सौ छियासी पेज था, ठीक है, आप यहाँ पर देख लो एक सौ छियासी पेज था मेरे भाई, और मैंने सारे सारे क्वेश्चंस कवर कर लिए। गला बैठ गया, मैं बहुत तेज़ नहीं बोल सकता आप, लेकिन मैं आप सबको बता दूँ कि मैंने पाँच सौ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं और इसमें मैंने आपकी रिवीजन भी करवा दिया, आपने देखा होगा। अगर लगता है मैंने आपके लिए मेहनत की है तो सभी प्यारे भाई बहन एक बार क्लास को अब दिल से लाइक कर दो, अगर नहीं किया तो अब तो कर ही दो, कुछ नहीं जाएगा मेरे भाई, कुछ नहीं जाएगा। अगर खर्चे लगते हैं ना तो मैं खुद नहीं कहता, अच्छी लगी तो लाइक कर दो, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक भी कर दो, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे बच्चों की जो उनको अगर अच्छी लगती है तो लाइक भी नहीं करते हैं। और इसके अलावा अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे भाई, ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। इस क्लास की पीडीएफ जो है आपको हमारे Telegram channel exam guruji by arvind sir पर मिल जाएगी, आप जाकर के देख लीजिएगा, ठीक है। क्लास की पीडीएफ जो आपको टेलीग्राम पर exam guruji by arvind sir पर मिल जाएगी। अगर आप मुझे चाहते हैं इंस्टाग्राम पर डीएम करना तो आप गाइस मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हैं। कोई भी मैसेज आप गाइस वहाँ पर इंस्टाग्राम पर मुझे करेंगे तुरंत मैं आपको वहाँ पर देख लूँगा है, ठीक है। तो इंस्टाग्राम पर डीएम करने के लिए आप इंस्टाग्राम पर सर्च कीजिए Arvind Jaiswal triple zero dot com, Arvind Jaiswal triple zero guys आप लिखेंगे आपको हमारा इंस्टाग्राम आईडी मिल जाएगी। तो मेरे भाई आज की इस बेहतरीन क्लास में बस इतना ही, अब और बहुत ज़्यादा मैं बोल नहीं सकता, और मिलते हैं दूसरी नई क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।